Hello and a very good evening to all. Welcome to SSC Abhinay Maths and this is Radhika Gupta. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि गाइज आप सभी को पता है कि आप लोगों का यहाँ पर A to Z batch start हो चुका है और A to Z batch की जो हमने फर्स्ट क्लास की थी, आपकी परसों सेशन हुआ था, उसके अंदर हमने जो क्लास में आपका बेसिक इंट्रोडक्शन था वो यहाँ पे किया था। आपने ये समझा था कि आखिर साइंस को हम किस प्रकार से पढ़ने वाले हैं। अब आज के सेशन से हम लोग, जैसे मेजॉरिटी आप लोगों के कमेंट्स थे कि मैम Cell से स्टार्ट करना चाहिए, तो भाई जिसमें आप राज़ी वही चीज़ हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे। और बेसिक अगर मैं साइंस की बात करूँ तो वहाँ बेसिक यानी कि Cell, सबसे पहली चीज़ यानी कि Cell. तो आज उसी से हम यहाँ पर शुरू करने वाले हैं आपका कि Cell आखिरकार क्या होता है, कैसे होता है और कहाँ से आपकी जो उत्पत्ति है वो आपको दिखाई दी थी। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आपके दोनों ही बैचेस चल रहे हैं, A to Z science batch भी और A to Z English batch भी। दोनों ही बैचेस के अंदर आपको completely free Monday, Wednesday and Friday आपको इंग्लिश की क्लास रहती है, जिसमें आपकी रशिका मैम आपको इंग्लिश का बेसिक करा रही है पूरा A to Z. बहुत ही शानदार तरीके से आप लोग क्लास अटेंड कर रहे हैं। और उसी प्रकार से साइंस का आपका ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे जो है ये क्लास आपकी रहने वाली है। साथ साथ में आपकी अभी मतलब आप सभी के लिए प्रैक्टिस बैच आया है जो कि आपके प्यारे अंकुल सर लेकर आ रहे हैं, जिसके अंदर आपको live classes, doubt sessions, recorded videos ये सब कुछ मिलने वाला है। 5 जनवरी से आपका ये बैच जो है वो स्टार्ट हो रहा है। तो आप में से जो भी साथी चाहते हैं, तैयारी कर रहे हैं, भाई अपने बहुत ही शानदार तरीके से एग्जाम्स के लिए फोकस करके इस बैच में आप लोग अपना तैयारी को, अपने प्रिपरेशन को, अपने प्रैक्टिस क्वेश्चंस को और भी अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जो भी यहाँ पर cgl main, CPO के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, सेकंड टायर आपका आने वाला है, बढ़िया तरीके से अपनी प्रिपरेशन को 5 जनवरी से अंकुल सर के साथ कर सकते हैं। क्लियर है? हाँ, अब देखो सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, A to Z batch है। आज आपकी बेसिक जो हम थ्योरी पढ़ने वाले हैं, पढ़ेंगे हिंदी इंग्लिश दोनों में और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक, क्योंकि फ्री आप लोगों के लिए पूरी मेहनत करी जाएगी, बिल्कुल बेस से आपको समझाया जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाइए, शेयर करना। और करते हैं अपने आज के टॉपिक की शुरुआत। अब बात करेंगे मैम Cell के बारे में। बेसिक एक कोशिका के बारे में जब हम बात करते हैं कि आखिरकार मैम हमें ये जो Cell, ये जो कोशिका दिखाई देती है, क्या है, कैसे बनी, किस प्रकार से आई, कहाँ से उत्पत्ति हुई, कौन था जिसने दिया और इसके अंदर क्या है। ठीक है, हम पढ़ते आए हैं ना कि मैम एक Cell से मिलकर के ही पूरा ये जो मानव शरीर है ये हमारा तैयार हो रहा है। ये हमने एक बेसिक कहानी यहाँ पर पढ़ी है। बिल्कुल बिल्कुल, ये आपका हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा, लेकिन मैं पहले ही बता दूं आराम से चलेंगे और पूरा थ्योरी बेसिक करते हुए साथ में आज सेशन के एंड में कुछ क्वेश्चंस को भी हम करने वाले हैं। तो आप सब बेसिक जो पढ़ रहे हो उसके बाद क्वेश्चंस के लिए भी रेडी रहना कि मैम हम क्वेश्चंस भी यहाँ पर लगाएंगे, एंड हिंदी इंग्लिश दोनों के अंदर। अब बात अगर कोशिका की की जा रही है कि मैम यहाँ पर क्या है, हमारी कोशिका है, ठीक है भाई कोशिका है, तो कोशिका के लिए हम इस प्रकार से एक स्ट्रक्चर देखते आए हैं। हमने सुना है कि मैम यही एक Cell है जो डिवाइड होकर के, टूट करके दो में बन जाता है, दो से चार में बन जाता है और ज़्यादा से ज़्यादा अपने सेल्स यानी कि अपनी कोशिकाओं हैं उन्हें बनाता हुआ हमें दिखाई देता है। लेकिन अगर मैं आपसे बात करूं कि चलो इस Cell के अंदर भी और अंदर कुछ ना कुछ कोशिकांग पाए जाते हैं, है ना, कुछ ना कुछ और छोटे-छोटे भी स्ट्रक्चर हमें दिखाई देते हैं, क्योंकि हम बेसिक क्या पढ़ते आए हैं कि मैम एक कोशिका बहुत सारी जब मिल जाती हैं तो ऊतक बनाती हैं, वही ऊतक मिलकर के एक अंग बनाते हैं, अंग मिलकर के अंग प्रणाली बनाते हैं और मिलकर के पूरा मानव शरीर तैयार हो जाता है। यानी कि मैं इसको ये भी कह सकती हूँ कि अगर कोई आपसे पूछे कि भैया आखिर ये Cell है क्या, आखिर ये Cell है क्या, तो आप कह सकते हो कि भाई ये Cell या ये जो कोशिका है ये हमारी एक मूलभूत जीवन की इकाई है। आप इसको यहाँ पर कह सकते हैं। बेसिक एक डेफिनेशन के तौर पे आप क्या कहेंगे कि ma'am what is a cell, तो आप बोलोगे कि भाई Cell क्या है, या जिसको हम हिंदी में कहते हैं कोशिका। कोशिका आखिरकार आपकी फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ के नाम से जानी जाती है। क्या है? मूलभूत इकाई। सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट लाइन कि मैम ये क्या है, फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। ठीक है, जीवन की मूलभूत इकाई। अब जो साथ-साथ में नोट्स बनाना चाहते हैं भैया, साथ-साथ में अपने नोट्स बनाते हुए चलना, लिखते चलेंगे, आराम से पढ़ते हुए चलेंगे, समझते हुए चलेंगे। कभी मन में यह आया कि मैम हम इतना पूरा, हमारा इतना बड़ा शरीर है, हमने कह दिया कि भाई ये मूलभूत इकाई है, आखिर ऐसा क्या था इसके अंदर, आखिर किसने क्या देखा, किस वजह से हमने इसको यहाँ पर मूलभूत इकाई या स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट, ऐसे बड़े-बड़े टर्म्स अभी आप पढ़ोगे कि मैम क्यों इसको जीवन की कार्यात्मक इकाई कहते हैं, संरचनात्मक इकाई कहते हैं, कुछ तो रीज़न होगा यहाँ पर, है ना। बेटा पीडीएफ आपको मिल जाएगी, मैं पहले ही आपको बता दूं, पीडीएफ आपको सेशन के बाद में abhinay maths एप्लीकेशन पे जिसने डाउनलोड नहीं करी हो उसको डाउनलोड कर लेना, वहां पर आपको फ्री कंटेंट के अंदर आपकी पीडीएफ जो है वो मिल जाएगी। क्लियर है? सभी को यहाँ पर मिल जाएगी। और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाना है। साइंस का जो डर है वो अब से ख़त्म करना है कि आखिर हर चीज़ बेसिक से अगर हमें पढ़ने को मिले तो फिर डर किस बात का है। आने वाले हर एग्जाम के लिए आपके लिए हेल्पफुल ये रहने वाला है। कोर्स कंप्लीट होगा, लेकिन कोर्स के लिए हमें आराम से, क्योंकि A to Z है तो पूरा ही हम यहाँ पर करके चलेंगे। ठीक है, चलो हमने क्या बोला कि भैया ये क्या है, ये हमारी मूलभूत इकाई है, ये हमारा फंडामेंटल यूनिट यहाँ पे कहा जा रहा है। तो कोई तो ऐसा होगा जिसने सबसे पहली बार इस कोशिका के बारे में कोई चीज़ बताई होगी, या उन्होंने ढूंढा होगा कि भाई क्या Cell है, कहाँ से आया है, किस प्रकार से इसकी उत्पत्ति हुई है। तो वहाँ पर एक आपका कोशिका का सिद्धांत आता है। ठीक है, एक कोशिका सिद्धांत आता है जिसमें अलग-अलग साइंटिस्ट हमारे काम करते हैं।
जिसमें अलग अलग साइंटिस्ट हमारे काम करते हैं और वो हमें यहाँ पर क्या बताते हैं कि ये जो Cell है ये फंडामेंटल के साथ साथ structural and functional unit of life भी कही जाती है, फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ भी कही जाती है, यानी कि संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई और कार्यात्मक इकाई। अब कुछ चीज़ें जो मन में आनी चाहिए, है ना, बिल्कुल हद तक आनी चाहिए कि चलो मैम ठीक है, ये सारी बातें आपने कह दी कि भाई हमारा जो एक छोटा सा Cell होता है इससे मिलकर के हमारे बहुत सारे ग्रुप ऑफ सेल्स बन गए, ठीक है, इसको हमने ऊतक का नाम दे दिया। इससे मिलकर के हमारे कुछ अंग बनेंगे, जैसे हमारा लिवर बन गया, हमारी यहाँ पर किडनी बन गई, हमारी यहाँ आते हैं वो बन गई, ये सब बन के तैयार हो गए। ये क्या बने, हमारे अलग अलग अंग बने। फिर इनसे मिलकर के हमारा पूरा ऑर्गन सिस्टम बना, यानी कि अंग प्रणाली बनी, और इससे मिलकर के मानव का शरीर जो है वो तैयार हो गया, ह्यूमन बॉडी। ठीक है, यहाँ क्या है, अंग प्रणाली। जितने भी जीवित जीव हैं, अगर आप कह रहे हो स्ट्रक्चर, ये क्या है, जीवन की मूलभूत इकाई है, स्ट्रक्चर बना रही है। स्ट्रक्चर कैसे बना रही है मैम, एक यही Cell तो थी जिससे मिलकर के मेरे पास ये पूरी की पूरी मानव का जो शरीर है वो बनकर के यहाँ पे तैयार हुआ। तो आखिर आप इसी वजह से इसको संरचनात्मक यानी कि स्ट्रक्चरल और फंक्शनल जितनी भी क्रियाएं होंगी अंदर, जब ये Cell आखिर मिलकर के ऊतक बनाएंगे, अंग बनाएंगे, तो इन अंगों के अंदर ही तो आपको क्रियाएं दिखाई देंगी। अलग अलग अंग हैं, जैसे अमाशय है तो पाचन हो रहा है, फेफड़े हैं श्वसन हो रहा है, तो इन अंगों के अंदर ही आपका जो फंक्शन है वो आपको होता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर है? तो इसीलिए कहा जाता है कि ये हमारी संरचनात्मक और क्रियात्मक दोनों ही इकाई के तौर पे आप इसको यहाँ पर जानेंगे। साथ ही साथ मूलभूत इकाई है, क्योंकि घर की अगर नींव में ही दिक्कत आ जाए तो मैम घर कैसे खड़ा होगा। फंडामेंटल यूनिट है, घर की नींव बन करके ये यहाँ पर देखी जा रही है। अब आप बोलोगे मैम इस कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है। देखो ये चैप्टर ऐसा है जहां से ढेर सारे वन लाइनर क्वेश्चंस आपके बनते हैं और उन्हीं सारे क्वेश्चंस को हम एक एक करके यहाँ पे पढ़ेंगे। स्पेशली आपके जो वन लाइनर सिंगल कि भाई इसकी खोज किसने करी, कब करी, कैसे करी, क्या होता है ना, बहुत सारे। तो सबसे पहले जब हम कहते हैं कि Cell, इसका अध्ययन क्या होगा, तो आप बोलोगे भैया साइटोलॉजी, ठीक है, स्टडी ऑफ Cell. सबसे पहली लाइन लिखेंगे स्टडी ऑफ Cell, साइटोलॉजी यहाँ पे कहलाता है, कोशिका का अध्ययन, कोशिका का अध्ययन।
क्या कहला रहा है? साइटोलॉजी, कोशिका विज्ञान, कोशिका विज्ञान, या आप इसे सेल बायोलॉजी के नाम से भी यहाँ पर जानते हैं। ठीक है मैम, ये बन गया। अब इससे मिलकर के क्या बनेगा? ऊतक बनेगा। तो ऊतक के अध्ययन को हिस्टोलॉजी नाम दिया जाता है। दूसरी लाइन भी यहाँ पर लिख लेना कि स्टडी ऑफ टिश्यू क्या है, स्टडी ऑफ टिश्यू क्या है, तो भैया उसको हम हिस्टोलॉजी नाम यहाँ पर देते हैं, ऊतक का अध्ययन, ऊतक का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहा जाता है। क्लियर है? तो बेसिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पूछा जाने वाली ये सारी चीजें यहाँ पर रहती हैं। अब मैम एक बात बताओ, कोई ऐसा था क्या जिसने सबसे पहली बार इसको देखा? कोई तो होगा जिसने इसकी खोज करी होगी। वो थे हमारे रॉबर्ट हुक साहब। कौन थे? रॉबर्ट हुक साहब। रॉबर्ट हुक साहब ने सबसे पहली बार एक सेल की खोज करी थी जो मृत सेल था, जो आपकी एक डेड सेल देखी गई थी। ठीक है, जो आपकी एक डेड यानी कि मृत कोशिका देखी गई थी। एक्चुअली में अगर मैं बात करूं तो ये जो शब्द है ना आपका कोशिका, ये जो आप शब्द देख रहे हो सबसे पहले सेल, ये लैटिन भाषा से लिया हुआ शब्द है। कहाँ से? लैटिन भाषा से लिया हुआ शब्द है। ये जो सेल वर्ड होता है इसका मतलब होता है एक छोटा सा कमरा, एक छोटा सा स्पेस, एक छोटी सी ऐसी जगह जहां पर आप कुछ देख पा रहे हो, है ना, छोटी सी स्पेस या छोटा सा कमरा, कुछ भी कह लो। उसी प्रकार से जब पहली बार रॉबर्ट हुक साहब काम कर रहे थे, उन्होंने अचानक से क्या देखा कि जो एक पेड़ था उस पेड़ की छाल पर बार्क होती है, छाल होती है, इंग्लिश में बार्क कहते हैं, वहां पर एक कॉर्क नाम का, देखो इधर, जब हम इसकी हिस्ट्री की बात करते हैं, ठीक है, ये थे रॉबर्ट हुक साहब। इनका एक बहुत पुराना सा ही माइक्रोस्कोप था। इन्होंने इस माइक्रोस्कोप की मदद से इस पेड़ के ऊपर वाला इस हिस्से पे, छाल पे, इन्होंने क्या किया, वहां पर जब ये काम कर रहे थे तो इन्होंने वहां देखी एक मृत कोशिका जिन्होंने जिन, जिसको इन्होंने डेड कॉर्क सेल यहाँ पर बोला था। ठीक है, सबसे पहली बार जो सेल की खोज यहाँ पर करी गई थी। तो आप क्या देखते हो, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में आता है कि मैम ये कॉर्क है क्या। कॉर्क एक तरीके का एक एंटी बैक्टीरियल प्लांट होता है। आपने बहुत सारी लैब में या फिर आप लोगों ने वाइन की बॉटल्स देखी होंगी जिसके ऊपर ऐसे डार्ट लगी होती है, ऐसे ढक्कन जो है वो लगे हुए होते हैं, है ना, देखे होंगे। ये इसी के बने हुए होते हैं। पेड़ के ऊपर वाला जो हिस्सा होता है, जैसे हम कॉर्क यहाँ पर कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, कॉर्क सेल यहाँ पर हम कह रहे हैं। तो रॉबर्ट हुक साहब ने भी कुछ इसी प्रकार से इसके अंदर सबसे पहली कोशिका तो देख ली, मगर मैम वो तो मृत थी। क्यों? क्योंकि ये जो कॉर्क सेल है ये कैसा है, ये डेड था मैम, है ना। बहुत सारे मन में दुविधा आती है कि आखिर ये कॉर्क है क्या। तुमने बॉटल्स पे डार्ट लगी हुई देखी होंगी, ये वही वाली डार्ट या ढक्कन जो कैप जिसको आप कह देते हो, ये उसी तरीके का यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। और इसके अंदर ही इन्होंने देखा था पहला डेड सेल, पहली मृत कोशिका। तो आप बहुत आसानी से इस चीज़ को यहाँ पर याद रख सकते हो। और देखो फोटोज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि जब हमें चीज़ें दिखाई दे जाती हैं तो हम और अच्छे से इनको याद रखते हैं। तो इन्होंने क्या कहा कि भाई जितने भी जीव हैं, जितने भी जीवित जीव हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, वो सब छोटे छोटे से स्ट्रक्चर्स जो हैं वो यहाँ पर मुझे दिख पा रहे हैं। ठीक है, ये क्या दिख रहा है, छोटे से ऐसे कमरे से दिख रहे हैं। इसी को उन्होंने बोला कि ये क्या है, ये एक प्रकार का सेल है। कॉर्क सेल के अंदर सबसे पहली बार यहाँ पर देखा गया था। बोलो फटाफट से, बात समझ आ रही है सबको? यही कहलाती है आपकी कॉर्क सेल। छोटे छोटे से कमरे जो किसको रिजेंबल कर रहे हैं, सेल को रिजेंबल यहाँ पर कर रहे हैं, मतलब सेल से मिलता जुलता हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसीलिए सेल को क्या कहा जाता है, छोटे से कमरे या सेल नाम जो पड़ा इनका, वो इस कारणवश यहाँ पे पड़ा। ठीक है मैम, इन्होंने भी काम कर लिया, इन्होंने सेल देखी, वो मृत सेल देखी। ठीक है, अब उसके बाद कोई और भी आया होगा, उसके बाद कोई और भी आया होगा जिन्होंने फिर काम करना शुरू किया। उन्होंने देखा, उन्होंने देखा कि भैया ये तो डेड इन्होंने ढूंढ के चले गए रॉबर्ट हुक साहब। अब अगर मैं जीवित कोशिका की बात करूं तो वहां पर एक और साइंटिस्ट आते हैं जिनका नाम है एंटोनी वेन ल्यूवेनहॉक। क्या नाम है? ए वी ल्यूवेनहॉक। नाम को हमें थोड़ा सा ध्यान देना है, लंबा नाम है लेकिन इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है। इन्होंने क्या किया था, उनका ये माइक्रोस्कोप था जिनका नाम है A V Leeuwenhoek, A V L के नाम से भी जानते हैं या फिर एंटोनी वेन ल्यूवेनहॉक। ठीक है, ये एंटोनी वेन ल्यूवेनहॉक साहब का माइक्रोस्कोप था। ये ऐसे ही घूमने के बहुत ज़्यादा शौकीन थे। दो मिनट ज़रा कहानी सुनो पहले। ये घूमने के बहुत ज़्यादा शौकीन थे। तो मैम ये घूमते घूमते अचानक से एक तालाब के पास पहुंच गए, इनको प्यास लग रही थी। ठीक है, वहाँ पर इन्होंने क्या देखा, इन्होंने उस पानी के अंदर, जो पानी इन्होंने वहाँ तालाब का पिया, उस पानी के अंदर इन्होंने अपने माइक्रोस्कोप से जब देखा तो इनको ये दिखाई दिया कि भाई यहाँ पर तो कुछ छोटी छोटे स्ट्रक्चर्स हैं, कुछ छोटे छोटे से मुझे माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर, सूक्ष्म जीव दिखाई दे रहे हैं, जिनको इन्होंने पहली बार, ये तालाब का पानी था, इसके अंदर इन्होंने नाम दिया एनीमैक्यूली। ठीक है, सबसे पहली बार, और किसके अंदर, पॉन्ड वाटर के अंदर इनको ये दिखाई दिया था। पहले सम, पहले चीजों को समझना बहुत आवश्यक होता है, पहले चीजों को समझना बहुत आवश्यक होता है। ठीक है, तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने इस पानी के अंदर जो छोटे छोटे से इनको ये जीव दिख रहे थे, इन्होंने नाम दिया एनिमैक्यूली। इन्होंने ये तो नहीं पता था कि एनिमल्स क्या है या क्या मैं किसको बात कर रहा हूँ या बैक्टीरिया क्या है, इन्हें नहीं पता था। इन्होंने उसको नाम दिया एनिमैक्यूली। तब जाके फिर बाद में जब उसकी खोज हुई तब उन्होंने बोला कि भैया ये एक प्रकार का आपको जीवाणु जो है वो दिखाई दे रहा है, एक बैक्टीरिया जो है वो हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ठीक है, तब जाकर सबसे पहली बार पॉन्ड वाटर के अंदर, तालाब के पानी के अंदर किसकी खोज हुई थी? बैक्टीरिया की या जीवाणु की खोज यहाँ पर हुई थी। ये थे एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक साहब। अब एक बात याद रखेंगे कि जब ल्यूवेनहॉक साहब ने सबसे पहली बार एक जीवाणु को खोजा, और जीवाणु क्या होता है मैम? सूक्ष्म जीव होता है। क्या होता है? सूक्ष्म जीव होता है, यानी कि माइक्रो, आप कह सकते हो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। तो मैम इसीलिए ना इनको सबसे पहला सूक्ष्म जीव यहाँ पर कहा गया था कि ये सबसे पहले माइक्रोबायोलॉजिस्ट कहे जाएंगे। सबसे पहले माइक्रोबायोलॉजिस्ट ये यहाँ पर कहे गए थे। तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे? सेल की सबसे पहली बार, first time discovered by Robert Hooke, ठीक है, किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था। लेकिन इन्होंने क्या करी थी? मृत कोशिका की खोज करी थी। कैसी भैया? मृत कोशिका, यानी कि डेड सेल। और वो डेड सेल इन्हें कहाँ मिला था? कॉर्क के अंदर। कहाँ मिला था? कॉर्क के अंदर। तो इन्होंने तो इसकी खोज कर दी थी, लेकिन लेकिन अगर मैं बात करूं लिविंग सेल की, जीवित सेल की, लिविंग सेल या जीवित कोशिका, जीवित कोशिका, तो इसकी खोज करने वाले एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक यहाँ पर कहे जाते हैं। ठीक है, इनको नाम क्या दिया गया था कि इन्होंने सबसे पहली बार जीवाणु की खोज करी थी, इसीलिए इनको पहला सूक्ष्मजीवी, फर्स्ट माइक्रोबायोलॉजिस्ट का क्रेडिट भी दिया गया, फर्स्ट माइक्रोबायोलॉजिस्ट या सूक्ष्मजीवी। बोलो कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कोई समस्या किसी को? हाँ भाई, ये आपके हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होगा। हम बेसिक से जो सवाल हैं, जो वन लाइनर होंगे ना, अभी इतना समझ लो, फिर तुम्हारे एक एक डाउट भी यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। लेकिन पहले समझने की आवश्यकता होती है मैम कि हमारे पास रॉबर्ट हुक साहब आए, उन्होंने सेल नाम का एक स्ट्रक्चर ढूंढा। वो सेल कहाँ मिला उन्हें? कॉर्क सेल के अंदर, मतलब कॉर्क के अंदर उन्हें मिला। उन्होंने उस लैटिन भाषा के शब्द को यूज किया, उन्होंने बोला कि ये छोटे छोटे से कमरे हैं। इसके बाद ल्यूवेनहॉक साहब आए, कहाँ पर खोज करी इन्होंने? पॉन्ड वाटर के अंदर, तालाब के पानी में, तालाब के पानी में, पॉन्ड वाटर के अंदर। और किसकी खोज करी? जीवाणु की खोज करी। अब आपके मन में आएगा कि मैम क्या केवल ये जीवाणु की ही खोज कर रहे थे? क्या केवल उन्हें वहां उस पूरे तालाब के पानी में जो इन्होंने एनिमैक्यूली बोला उसको केवल इन्हें जीवाणु ही वहां पर मिला? वहां इन्हें एक प्रोटोजोआ भी दिखाई दिया था। सो अगर मैं बात करूं कि प्रोटोजोआ की खोज यहाँ पर किसने करी है, ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूं कि भैया प्रोटोजोआ की खोज किसने करी, तो वो भी हमारे, वो भी हमारे ल्यूवेनहॉक साहब ही थे। प्रोटोजोआ की खोज भी इन्होंने करी थी। एक्चुअली में इनको वहां पर ना एक एनिमल सेल भी दिखाई दिया था, कुछ इस प्रकार से देखेंगे, इनको वहां पर एक एनिमल Cell भी दिखाई दिया था जिसका नाम था हाइड्रा। तो प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया और हाइड्रा, मतलब हाइड्रा बेसिकली प्रोटोजोआ के अंदर ही आता है, तो इन तीनों चीज़ों की खोज उन्होंने करी थी। बाद में अगर मैं स्पर्म की बात करूं, अगर मैं शुक्राणु की बात करूं, तो इसकी भी खोज करने वाले कोई और नहीं, यही थे, है ना। शुक्राणु की खोज भी इन्होंने ही यहाँ पर सबसे पहली बार करी थी। बोलो बात समझ में आई? तो अगर एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक की बात बात आएगी तो हम बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ पर लिख सकते हैं कि मैम इन्होंने क्या क्या डिस्कवर किया, कब कब डिस्कवर किया। अब चलो एक बेसिक सी कहानी दोबारा से सुनते हैं और मुझे कुछ इन सवालों के जवाब बताओ पहले कि मैम यहाँ पर क्या आंसर होगा। कोशिका का अध्ययन क्या कहा जाता है, एक बार फटाफट से बताइए भाई कि Cell की अगर मैं स्टडी की बात कर रही हूं तो मैम Cell की स्टडी क्या होती है, अभी बात करी, साइटोलॉजी कहा जाएगा। जल्दी जल्दी से एक बार बताने का प्रयास करें। ठीक है ठीक है, कोशिका का अध्ययन क्या कहा जाएगा भाई? वेरी गुड। तो मैम कोशिका का अध्ययन क्या कहा जाएगा? साइटोलॉजी कहा जाएगा। अगर मैं बोलूं ऊतक का अध्ययन तो अभी बात करी, हिस्टोलॉजी कहा जाएगा। ये सब जो भी नोट्स बना रहे हैं वो सब एक पेपर के अंदर एक बिल्कुल की पॉइंट्स में सिंगल लाइनर ये सारे पॉइंट्स लिख लेना, क्योंकि जितने भी एग्जाम आप दोगे ये सारे पॉइंट्स आपको हर एक एग्जाम में हेल्प करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम यही करेंगे, की पॉइंट्स बना के बुलेट पॉइंट्स में वन लाइनर सवालों को जरूर लिखेंगे। क्या कहा जाएगा? हिस्टोलॉजी कहा जाएगा। ऊतक हुआ, Cell हुआ। अब आया मैम फादर कौन है साइटोलॉजी के, जनक कौन, किसको कहा जाता है father of cytology? Third question का आंसर करेंगे भाई, फादर किसे कहोगे, जनक किसे कहोगे? अब मैम जब रॉबर्ट हुक साहब ने पहली मृत कोशिका बनाई थी तो इन्हीं को हम क्या बोलेंगे, जनक भी बोल सकते हैं। रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक साहब कब करा था? 1665 में, 1665 में। अब मैं आपसे पूछूं कि भैया एक बात बताओ, चलो ये तो ठीक है इन्होंने खोज कर दी, अब बताइए सेल बायोलॉजी के जनक कौन है, कोशिका जीव विज्ञान के जनक कौन है? तो फिर मन में आएगा मैम आप बताओ आप कैसी बातें कर रही हो, है ना। जब हम सेल बायो की बात करेंगे या हम साइटोलॉजी की बात करेंगे, दोनों के जनक कौन दिखाई दे रहे हैं हमें? रॉबर्ट हुक साहब यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत। और देखो यही यही सवाल जब एग्जाम में आते हैं तो तुम्हें लगता है अरे यार इतना टफ क्वेश्चन आ गया। अभी कुछ सवाल ऐसे आएंगे जहां तुम्हें लगेगा बहुत टफ है, बट टफ कुछ भी नहीं होगा, है ना, टफ कुछ भी नहीं होगा। क्या हुआ? फादर ऑफ सेल बायोलॉजी भी आपके रॉबर्ट हुक साहब यहाँ पर कहे जा रहे हैं। ठीक है, अब मुझे बताएंगे मॉडर्न साइटोलॉजी के जनक किसे कहा जाता है? आप बोलेंगे मैम मॉडर्न साइटोलॉजी क्या है? मॉडर्न साइटोलॉजी यानी कि आधुनिक, आधुनिक कोशिका विज्ञान, ठीक है, आधुनिक साइटोलॉजी, आधुनिक कोशिका विज्ञान, इसके जनक याद रख।
सन कहा जाता है, स्वानसन को यहाँ पर कहा जाता है। कुछ चीजें जो आपने यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बुक लिखी थी the cell, इनकी किताब भी याद रखना। इनकी बुक क्या है, the cell, इनकी जो किताब है। इसके बाद इंडियन साइटोलॉजी। अब अगर मैं भारतीय ओरिजिन की बात करूं तो मैं मॉडर्न आधुनिक वाले तो हमारे पूरे वर्ल्ड में हमने देख लिया, स्वानसन साहब आए। अब अगर मैं भारतीय ओरिजिन की बात करूं तो भैया इंडिया में कौन कहे जाते हैं कोशिका विज्ञान के जनक, कौन थे जिन्होंने यहाँ पर कार्य किया था, कौन थे जिन्होंने यहाँ पर कार्य किया था इंडियन इंडियन साइटोलॉजी के, याद रखेंगे डॉक्टर अरुण कुमार शर्मा। क्या नाम याद रखना है, डॉक्टर अरुण कुमार शर्मा, डॉक्टर अरुण कुमार शर्मा, ठीक है। ये भारतीय मूल के हो गए शर्मा जी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने यहाँ पर साइटोलॉजी का अगेन, जो साइटोलॉजी के अगेन ये जनक यहाँ पर कहे जाते हैं। अब मैम एक टफ सवाल, मतलब टफ नहीं है बट हाँ हो सकता है आपको लगे, वो कह रहे हैं डिस्कवरी ऑफ डेड सेल किसने करी थी, किसने मृत कोशिका को खोजा था, बताओ। देखो कहानी आती ऐसे ही है, बस फर्क इतना होता है कि मैम हम इन लाइंस को देख के घबरा जाते हैं। हमने लिखा डेड सेल, फिर मैं कहूंगी डेड प्लांट सेल। अब बोलो मैम डेड सेल की डिस्कवरी तो रॉबर्ट हुक साहब ने ही करी थी। अब अगर मैं इनको तीन नामों से कह रही हूं कि भैया डेड सेल भी इन्होंने खोजी, मृत कोशिका भी खोजी, इन्होंने ही यहाँ पर इन्हें फादर ऑफ साइटोलॉजी भी कहा गया, इन्हें यहाँ पर फादर ऑफ सेल बायोलॉजी भी कहा गया। बोलो बात समझ आ रही है? करेक्ट। अब अगर मैं आपसे बोलूं, हाँ जी, डेड प्लांट सेल की डिस्कवरी किसने करी, अगेन मैम सेम चीज हो जाएगी, ये भी रॉबर्ट हुक साहब ने, क्योंकि प्लांट सेल ही तो खोजा था उन्होंने। पौधे के अंदर, प्लांट के अंदर, छाल के ऊपर, बार्क के ऊपर एक कॉर्क को यहाँ पर जो डिस्कवर किया वो क्या थी, नॉन लिविंग थी। वो क्या थी, नॉन लिविंग थी, और कि, किसमें थी, पादप में थी। तो इसके भी खोजकर्ता कौन हो जाएंगे, हाँ बिल्कुल सही, इसके भी खोजकर्ता कौन हो जाएंगे, रॉबर्ट हुक साहब हो जाएंगे। अब जरा मुझे एक बात बताओ, लिविंग सेल की खोज किसने करी थी, लिविंग सेल की खोज किसने करी थी, जल्दी से। आप क्या बोलेंगे ma'am, AVL, Antony van Leeuwenhoek, Antony van Leeuwenhoek साहब। इन्होंने क्या करा, वही आपका जीवित कोशिका, जीवित कहाँ, सबसे पहली बार जीवाणु की खोज इन्होंने यहाँ पर करी थी। इनके ऊपर अभी एक प्रॉपर डिस्कवरी, चलो ध्यान दो इधर, एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक साहब के ऊपर इन्होंने जो बहुत सारे काम किए थे ना, उन सब के ऊपर चर्चा करेंगे। एक बार बताओ मुझे, लिविंग एनिमल Cell किसने खोजा? लिविंग एनिमल Cell किसने खोजा? हम क्या करते हैं, हम पढ़े मैम ठीक है Cell है, Cell के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, Cell किसने खोजा, किस क्या ऑर्गेनल्स होते हैं, क्या कोशिकाएं होती हैं, इतना पढ़ के हम चल देते हैं। सवाल यहीं से घुमा फिरा के भी दे देता है और हम एक एक चीज़ को कवर करते हुए चलेंगे। Living animal cell, again ma'am कहानी सेम हो गई, एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक। अब अगर मैं तुमसे कहूँ जीवित प्लांट Cell किसने खोजा था, तो मन में आएगा कि मैम ये क्या सवाल आपने पूछ लिया। ऐसा सवाल आया हुआ है कि जीवित कोशिका वो किसकी है, पादप की, तो ये किसने खोजा था। अब छोटी सी चीज एक याद रखना, चलो छोटी सी चीज एक यहाँ पर याद रखना, इनका हेडिंग डाल के ना अलग से पेपर पे इनका लिख लेना, एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक। सबसे पहली बात, इन्होंने इनको फर्स्ट माइक्रोबायोलॉजिस्ट कहा जाता है, फर्स्ट माइक्रोबायोलॉजिस्ट यानी कि पहला सूक्ष्मजीवी, पहला सूक्ष्मजीवी इनको यहाँ पर कहा जा रहा है। दूसरी चीज इन्होंने क्या किया, इन्होंने बैक्टीरिया की खोज करी, यानी कि जीवाणु के बारे में इन्होंने खोज करी थी। फर्स्ट लिविंग Cell इन्होंने खोजा, पहली जीवित कोशिका इन्होंने खोजी। ओके लिखो भाई, पहली जीवित कोशिका। अब इसके बाद मैम आपने ये भी बताया था कि भाई ये बैक्टीरिया जो है वो एक पॉन्ड वाटर के अंदर मिला था, जिसको हमने नाम क्या दिया था, एनिमैक्यूली। तो उसको भी हम यहाँ पर नोट करेंगे, उसको भी हम यहाँ पर नोट करेंगे, एनिमैक्यूली। ये नाम इन्होंने सबसे पहली बार किसको दिया था, पॉन्ड वाटर के अंदर, तालाब के पानी में जो इनको मिला था, ठीक है, पॉन्ड वाटर, एनिमैक्यूली, तालाब के पानी में जो नाम इन्होंने दिया था। ठीक, यहां तक तो काम चलो ठीक है। इसके बाद इन्होंने क्या किया था, प्रोटोजोआ की भी डिस्कवरी करी थी। इसी के तहत इन्होंने प्रोटोजोआ को देखते देखते प्रोटोजोआ के अंदर पाए जाने वाले हाइड्रा की खोज करी थी। हाइड्रा एक्चुअली में कहाँ आता है, हाइड्रा प्रोटोजोआ के अंदर ही आपको दिखाई देगा, सब किंगडम है इसका, ठीक है। हाइड्रा आपको प्रोटोजोआ के अंदर एक उपजगत के तौर पे दिखाई दे रहा है। हम्म, ये सब, ये सब आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, परेशान मत हो, ये सब पीडीएफ में मिल जाएगा। तो पहले माइक्रोबायोलॉजिस्ट थे, इन्होंने फर्स्ट लिविंग Cell की खोज करी, फर्स्ट एनिमल Cell की खोज करी। इसके तौर पे क्या है ये, फर्स्ट जंतु कोशिका, पहली जंतु कोशिका। अब अगर मैं प्लांट Cell की बात करूं तो बेटा इन्होंने ही प्लांट Cell के अंदर, जिन्होंने भी नाइन टेंथ तक साइंस पढ़ी है, ऑलमोस्ट सबने पढ़ी होगी नाइन टेंथ तक, तुमने एक एक्सपेरिमेंट किया होगा ओनियन पील वाला। घर से मम्मी ने, घर से प्याज जो है वो टीचर ने मंगवाई होगी और उस प्याज के छिलके के अंदर आपने एक्सपेरिमेंट करके देखा होगा कि भाई इसके अंदर क्या है। बोलो किस किस ने किया है, फटाफट से बताओ किस किस ने किया है प्याज वाला एक्सपेरिमेंट। एक आपने किया होगा अपने चीक Cell का, कि गाल के अंदर से एक लेयर निकाल के और फिर मैम उस पर एक्सपेरिमेंट मैडम करवाती थी, और एक कराती थी हमारा प्याज ले जाके कि भाई प्याज की झिल्ली में हमें कौन सी कोशिकाएं दिख रही हैं। वही है फर्स्ट प्लांट Cell जो इन्होंने यहाँ पर खोजा था, यानी कि किसमें, ओनियन पील के अंदर, प्याज के छिलके के अंदर। करा है या नहीं करा है, बोलो भाई। तो अगर आपसे पूछा जाए लिविंग प्लांट Cell की खोज इन्होंने ही करी थी या नहीं करी थी? देखो भाई, आपसे अगर पूछ लिया जाए फर्स्ट प्लांट Cell, पहली पादप कोशिका, तो वो भी इन्होंने कहाँ देखी थी? ओनियन पील के अंदर, प्याज के छिलके के अंदर, पहली पादप कोशिका। ये चीजें बेसिक सी होती है मैम, हम भूल जाते हैं। प्याज की झिल्ली के अंदर हम लोग ढूंढ रहे थे नाइन टेंथ क्लास में, बेसिक एक्सपेरिमेंट जो मैडम करवाती थी, मंगवाती थी, है ना। कोई बात नहीं, जिसने नहीं किया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन जिसने किया है वो इन सब चीज़ों को यहाँ पर बहुत अच्छे से उनको याद जरूर आ रहा होगा कि मैम हमने तो यहाँ पर इसे किया है। दूसरी चीज़, इसी के आगे हम यहाँ पर क्या लिखेंगे कि भाई इन्होंने ही, इन्होंने ही यहाँ पर मेल गैमीट की भी खोज करी थी। मेल गैमीट यानी कि जो आपका नर युग्मज है, जिसको कि हम क्या कहते हैं, स्पर्म कहते हैं, यानी कि शुक्राणु कहते हैं। शुक्राणु यहाँ पर इसको कहते हैं। तो कहानी तुम लोग क्या पढ़ते हो हमेशा कि मैम Cell है, रॉबर्ट हुक ने खोजा, जीवित Cell है, एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक ने खोजा, उसके बाद बढ़ गए भैया ये Cell है, Cell के अंदर कोशिकांग क्या है। हमें पढ़ना होता है कुछ इस तरीके से, कनेक्ट करके पढ़ोगे कि कहाँ कहाँ पर क्या चीज़ एक्चुअली में थी, तो हमें याद रहेगा कि अच्छा इन्होंने एक काम नहीं किया था, इन्होंने प्रोटोजोआ के अंदर हाइड्रा को भी देखा था, इन्होंने जीवाणु भी खोजा, इन्होंने अनियन पील भी देखा, इन्होंने स्पर्म की भी खोज करी थी, और एक माइक्रोस्कोप जो कि एडवांस भी नहीं था इतना, एक बेसिक से माइक्रोस्कोप से उन्होंने ये सारे काम यहाँ पर किए थे। बोलिए बात समझ में आ रही है? बोलो भाई फटाफट से, बात समझ आ रही है? हाँ, और एक किताब का नाम और याद रख लेना कि the secret of nature, the secrets of nature, प्रकृति के रहस्य। इसके अंदर इन्होंने ना द सीक्रेट्स ऑफ नेचर नाम की जो बुक है ये अपने को याद रखनी है, प्रकृति के रहस्य।
बोलिए, किसी को कोई समस्या? हाँ भाई फटाफट से बताओ एक बार, किसी को कोई डाउट, कोई क्वेरी यहाँ तक? ठीक है, क्लियर है। तो ये सारी चीजें हमें किसके बारे में याद रखनी है भैया? ये सारी चीजें हमें एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक के बारे में याद रखनी है। अब मैं तुमसे कुछ बेसिक से सवाल और यहाँ पर पूछूंगी कि अगर आपसे पूछ लिया जाए फर्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि मैम देखो हम Cell के बारे में बात कर रहे हैं और Cell के बारे में जब पूछा जाता है तो सवाल आ जाता है कि भाई सबसे बड़ी कोशिका क्या है। मैं ये तो तुम्हें बाद में बताऊंगी कि कोशिका में क्या है, पहले ये समझो कि सबसे बड़ी कोशिका, सबसे छोटी कोशिका, ये वन लाइनर क्वेश्चन हैं। तो सबसे बड़ी कोशिका किसको कही जाती है? कौन कर रहा है आंसर? जल्दी से बताओ एक बार। सबसे बड़ी, लार्जेस्ट वाली, सबसे बड़ी मैम वो कोई और नहीं है, सबसे बड़ी कोशिका अगर मैं देखूं तो वो मेरे इस प्रकार से देखे गए शुतुरमुर्ग के अंडे हैं, ऑस्ट्रिच का एग है। क्या है? ऑस्ट्रिच के अंडे। तो याद रखेंगे ऑस्ट्रिच के अंडे, यही देखने को मिलते हैं ऑस्ट्रिच के एग। शुतुरमुर्ग के अंडे क्या है? सबसे बड़ी कोशिका है। ठीक है मैडम, आपने बता दिया। अब हम वापस से आते हैं सबसे छोटी कोशिका के ऊपर। तो बताइए, सोचिए कि सबसे छोटी कोशिका कौन सी हो सकती है? सब ये फीमर कहाँ है? नहीं नहीं नहीं, फीमर तो पैर में पाए जाने वाली जांघ की हड्डी है जो सबसे लंबी होती है, सबसे लंबी हड्डी को कहा जाता है फीमर। ठीक है, अब तुमसे कह रहा है सबसे छोटी स्मॉलेस्ट Cell, देखो जरा यहाँ पर स्मॉलेस्ट Cell होती है मैम ये। अब तुम कहोगे मैम इतना बड़ा आपने डायग्राम दिखाया, आप कह रही हो छोटी सी Cell है, छोटी ही होती है। ये आपको माइकोप्लाज्मा या PPLO के नाम से जानी जाती है, जिसे हम कहते हैं प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। पॉइंट पाँच से मतलब इसका जो साइज है ना वो आपको सबसे छोटा यहाँ पर दिखाई देता है, सबसे छोटा यहाँ पर इसका जो साइज है वो आपको दिखाई देता है। माइकोप्लाज्मा लिखेंगे यहाँ पर फटाफट से कि मैम ये कौन सा हो गया, एक सेकेंड, ऑस्ट्रिच का एग, ठीक है, शुतुरमुर्ग के अंडे। फिर हम बात करेंगे सबसे छोटी, तो इसका नाम याद रखेंगे माइकोप्लाज्मा। एक्चुअली में ये आपका एक जीवाणु की तरह ही आपको प्रोकैरियोटिक दिखाई देता है। अब बात करेंगे उसके बारे में भी। इसको एक और नाम दिया जाता है जिसे कहते हैं PPLO, pleuro pneumonia like organism, ठीक है, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, सबसे छोटी कोशिका। हिंदी वाले लिखेंगे माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा, ठीक है। अब आती है मैम सबसे लंबी कोशिका, लॉन्गेस्ट कह लो, लार्जेस्ट कह लो, बताइए कौन सी सबसे लंबी दिखाई देती है? सबसे लंबी वेरी गुड, सबसे लंबी कौन सी हो जाएगी? अगर मैम सबसे बड़ी, ये आपको शुतुरमुर्ग के अंडे दिख रहे हैं, सबसे छोटा आपको माइकोप्लाज्मा दिख रहा है, तो हमारे जो न्यूरॉन्स होते हैं जो हमारे शरीर के अंदर हमारे ब्रेन में पाए जाते हैं, हमारे ब्रेन में हमारे मस्तिष्क के अंदर जो पाए जाते हैं वो हमारे सबसे बड़ी कोशिका के तौर पे जाने जाते हैं। आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है, इसे कहते हैं तंत्री कोशिका। क्या कहते हैं भाई? तंत्री कोशिका या न्यूरॉन या एक नर्व सेल। ये आपको दिख रहा है, इसकी तीन बॉडी होती है, मतलब एक तरीके से इसकी सेल बॉडी है, फिर इसका एक्सॉन और डेंड्रॉन, तीन हिस्से हम इसके पढ़ते हैं। यही तंत्री कोशिका, ये तो एक थी, लेकिन इसका बहुत बड़ा एक नेटवर्क आपको दिखाई देता है हमारे मस्तिष्क के अंदर, हमारे ब्रेन के अंदर, जो क्या करता है, सिग्नल को एक जगह से दूसरी जगह लेके जाता है। तुम्हारे मन में, तुम्हारे दिल में, तुम्हारी दिमाग में कोई भी खुराफात आए, सबसे पहले वो सूचना हमारे ब्रेन में जाती है और ब्रेन के अंदर इन्हीं न्यूरॉन्स के जाल के थ्रू पास होती हुई दिखाई देती है। तभी तो हमारा ब्रेन काम करता है। किसकी तरह? कंप्यूटर के सीपीयू की तरह। हम कहते हैं ना कि ये क्या है, ये कंप्यूटर का सीपीयू है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, इसीलिए कहा जाता है। दूसरी चीज कि मैम ये जो पूरे आप न्यूरॉन्स को देख रहे हो, जो तंत्री कोशिका को आप देख रहे हो, ये एक नहीं दो नहीं, ये करीबन एक बिलियन जो है वो आपको यहाँ पर दिखाई देती हैं। कितनी? एक बिलियन। मिलियन में बात नहीं हो रही है, एक बिलियन न्यूरॉन्स आपको कहाँ दिख रहे हैं? आपकी अपनी नर्व सेल, आपके अपने ब्रेन के अंदर दिखाई दे रहे हैं। तो छोटी मोटी बात नहीं है मैम, है ना, छोटी मोटी बात नहीं है। कितने हो जाएंगे टोटल? वन बिलियन। तो क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर नोट करेंगे सभी कि लॉन्गेस्ट सेल कौन सी कहलाई जाएगी हमारी? Nerve cell. इसको नर्व सेल भी कहते हैं, इसको न्यूरॉन भी कहते हैं, इसको हिंदी में तंत्री कोशिका भी कहा जाता है, तंत्री कोशिका। और कितनी होती है ये? एक बिलियन न्यूरॉन्स हमारे मस्तिष्क के अंदर उपस्थित होते हैं। क्या कराते हैं? हमारा इलेक्ट्रिकल इम्पल्स, हमारी जो विद्युत गतिविधि है उसको एक, मतलब सिग्नल्स को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का कार्य यहाँ पर कर रहे हैं। एक्यूरेटली एक बिलियन याद रखना है ना। सवाल जब आएगा ना, SSC जब पूछेगी तो तुमसे ये नहीं पूछेगी 636 मिलियन थे या क्या थे, वो तुमसे एक्यूरेटली सिंपल एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू पूछती है कि भैया कितने थे, एक बिलियन करीबन दिखाई देते हैं। क्लियर? चलो अब आगे बात करते हैं कि मैम ये जो कोशिका है इसके बारे में ये सवाल तो मुख्य तौर पे हमारे आते ही आते हैं, साथ में इस कोशिका के सिद्धांत को देने वाले तीन हमें साइंटिस्ट यहाँ पे पढ़ने हैं। इन्होंने क्या दिया था? सेल की थ्योरी दी थी, कोशिका का सिद्धांत दिया था। आपको कैसे पता चला कि भाई कोशिका हमारी मूलभूत इकाई कही जाती है या हर एक जीव, हर पादप, हर जंतु एक कोशिका से मिलकर बना है? किसी ने काम किया था। रॉबर्ट हुक साहब आए, उन्होंने मृत कोशिका खोज दी। एंटोनी वैन ल्यूवेन ल्यूवेनहॉक साहब आए थे, उन्होंने जीवित कोशिका देख ली थी। अब जब इन तीनों की बात करेंगे जिसमें आते हैं श्लीडन एंड श्वान मुख्य तौर पे, इन दोनों ने आपके कोशिका सिद्धांत को यहाँ पर दिया था। कोशिका सिद्धांत जो कि कुछ तीन पोस्टुलेट्स इंपॉर्टेंटली यहाँ पे कहता है।
देखो कभी कभी क्या होता है ना मैम, हम ना बहक जाते हैं। बहकते कैसे हैं? हमें लगता है हमें सब आता है, है ना, हम ध्यान नहीं देते हैं। आप में से बहुत सारे ऐसे होंगे जिन्होंने डेफिनेटली सब कुछ पढ़ रखा होगा, है ना, जिन्होंने शायद नीट भी क्वालिफाई कर रखा हो, लेकिन कुछ ऐसे हैं मेरे लिए जो कुछ भी नहीं, जो टेंथ के बाद शायद साइंस नहीं उठाए हैं, जिन्हें तब भी साइंस केवल पास होने के लिए पढ़ी थी। तो भाई मैं आप सबको एक बराबर लेके चलूंगी, है ना। मेरे अकॉर्डिंग आप सबके लिए सेल थ्योरी क्या है आपको नहीं पता है। चलो, कोशिका का जो सिद्धांत है उसके लिए इन दोनों ने कुछ कथन कहे थे। इन्होंने कहा था कि जितने भी जीवित जीव हैं वो किससे मिलकर बने हैं, कोशिकाओं से मिलकर के बने हुए हैं। और उन्होंने ही यह कहा था कि सेल या कोशिका हमारी मूलभूत और संरचनात्मक क्रियात्मक इकाई कही जाती है। इन दोनों ने कुछ ऐसे कथन कहे। श्वान साहब जो हैं ये हमारे जूलॉजिस्ट थे, ठीक है, इन्होंने सभी जंतुओं के ऊपर काम किया। जूलॉजिस्ट मतलब जंतुओं के ऊपर इन्होंने काम किया था। इन्होंने जितने भी एनिमल्स हैं बोला था कि सभी एनिमल्स, सभी जंतु कोशिका से बने हैं। ये हमारे बॉटनिस्ट थे साहब, ये पादप जीव विज्ञान के ऊपर काम कर रहे थे। इन्होंने बोला कि जितने भी प्लांट हैं वो किससे मिलकर बने हैं, कोशिकाओं से मिलकर के बने हैं। अब जब एक कह रहा है सभी जंतुओं के बारे में, एक ने बोला सभी पादप के बारे में, तो हमें एक ओवरऑल बात निकल के आई ना कि जब सारा कुछ ही सेल से मिलकर बना है तो सेल क्या है, फंडामेंटल और मूलभूत इकाई है, इसीलिए कहा गया। तो इन दोनों के कथन मिलाकर के हम पढ़ते हैं कोशिका सिद्धांत के अंदर कि सब कुछ किससे बना हुआ है, कोशिका का बना हुआ है। जो तुम कहते हो ना कि मैम और छोटी इकाई हमारे कंपाउंड्स हो जा, हमारे मॉलिक्यूल्स और एटम हो जाएंगे, अणु होते हैं। नॉन लिविंग थिंग के अंदर ये ये मार्कर है मेरे पास, इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर सबसे छोटी इकाई क्या होगी, इसके बने हुए सबसे छोटे एटम, ठीक है। यहीं पे मैं अगर आपकी बात कर रही हूँ तो भैया आपके अंदर सबसे छोटी इकाई क्या दिख रही है मैम, हमारे अंदर, हम जीवित हैं, हमारे अंदर कोशिका दिखाई दे रही है। समझे बात को? अब मैम फिर ये तीसरे वैज्ञानिक कौन है, इनकी बात आपने क्यों नहीं करी अभी तक? ये है रुडोल्फ वर्को साहब। इन्होंने कहा था कि जितने भी सेल हैं वो सब किसी ना किसी प्री एग्जिस्टिंग सेल से मिलकर के बने हुए हैं। अब भाई श्लीडन और श्वान साहब तो अपनी कहानी दे दिए थे। उसके बाद जब इन्होंने स्टेटमेंट पास किया कि हर कोशिका पहले से बनी हुई एक कोशिका से विभाजित हो रही है, वही बात कि मुर्गी पहले आई या अंडा पहले आया, कुछ तो पहले आया होगा जहां से कोशिका बनी है, है ना, कुछ तो पहले होगा ना कि हर कोशिका कहाँ से बन रही है, पहले से बनी हुई कोशिका से। बोलो बात समझ में आ रही है? बोलो बात समझ में आई? तो इन्होंने कुछ इसी प्रकार से अपना पोस्टुलेट यहां पर दिया था। ये जो आप देख पा रहे हो, ये जो आप देख पा रहे हो कि मैम एक सेल टूट करके दो में बना, दो से चार में बने, ये कहानी इन्होंने कहा कि भैया कुछ तो पहले से होगा जिससे हमारी कोशिका बनी। ऐसा तो नहीं है कि एट रैंडम हम कहीं से आ गए, या वो कहानी कि मैम पहले जो सबसे पहला आदमी बना, औरत बनी, है ना, वो ऊपर भगवान ने भेजे थे। या एक कहानी पहले ये भी आई थी, जब आप इवोल्यूशन पढ़ेंगे, ठीक है, तो एक कहानी ये भी आई थी कि भाई आप टी शर्ट को या किसी भी पुराने कपड़े को जिसमें पसीने की स्मेल आ रही हो उसको उठा के रख दो, वहाँ से स्पॉन्टेनियस जनरेशन होगा, वहाँ से कीड़े मकोड़े चूहे जो हैं वो पैदा होने शुरू हो जाएंगे। तो ये सारे पोस्टुलेट्स बेकार थे। इन्होंने बोला था कि भाई एक्चुअली में जो लाइफ है वो एक सेल से आ रही होगी। उसके लिए इन्होंने यहाँ पर एक वर्ड दिया जिसको नाम दिया गया, इधर देखो भाई, ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला, ई सेल्यूला। इस फ्रेज का मतलब ही यही था कि जितने भी, इसको हिंदी में भी ऐसे लिखेंगे ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला। हालांकि ये आपसे सवाल जो है वो सिर्फ इतने को देखकर भी पूछा जा सकता है कि रुडोल्फ वर्को साहब ने क्या कहा था। ठीक है, इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था हर कोशिका पहले से मौजूद किसी कोशिका से उत्पन्न हो रही है। फटाफट से बताओ भाई, समझ आ रही है चीजें या नहीं? अब तुम तो उसी बात को लेके बैठ जाओगे कि मैडम मुर्गी पहले आई कि अंडा, है ना। बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, बहुत सारे, मतलब ऐसा नहीं है कि मैम कोई भी ऐसे ही एट रैंडम कुछ भी बोल करके चला जाएगा। जब आप कोई भी एक पोस्टुलेट पास करते हैं विज्ञान के अंदर, जब कोई भी चीज़ आपकी पास होती है तो उसको पास होने से पहले उसके ऊपर हज़ारियों बार एक्सपेरिमेंट हुआ होता है, हज़ारियों लोगों से वो वेरीफाई हुई होती है, तब जाके कि वो जाकर आपका एक पोस्टुलेट बनता है या एक स्टेटमेंट वेरीफाई होके बनता है कि अच्छा ये कहानी थी। तो ये आपकी क्या कहलाई जाएगी यहाँ पर, सेल थ्योरी या कोशिका सिद्धांत यहाँ पर आपका कहा जाएगा। इंग्लिश में बात करेंगे सेल थ्योरी, हिंदी में कहेंगे कोशिका सिद्धांत। बोलो सबको समझ में आ रही है? यही दोनों थे आपके 1839 में इन्होंने यहाँ पर ये सेल थ्योरी या कोशिका सिद्धांत दिया। फिर आपके ये रुडोल्फ वर्को साहब आए 1855 में, इन्होंने बोला हर कोई, जितने भी आपके जीवित जीव हैं, जितने भी आपकी कोशिकाएं हैं, वो पुरानी बनी हुई किसी ना किसी कोशिका से ही उत्पन्न हो रही हैं। ऐसा नहीं है कि भगवान ने आशीर्वाद दिया और वो उत्पन्न होकर के यहाँ तैयार हो गई। क्लियर है? ये थे रुडोल्फ वर्को साहब। ये आपके श्वान और श्लीडन, जिनके नाम शायद आप में से जिसने भी पढ़ा हो उसने जरूर पढ़ा होगा कि कोशिका सिद्धांत श्लीडन और श्वान साहब ने यहाँ पर दिया था। एक आपके जंतु विज्ञानी थे और एक आपके पादप विज्ञानी थे। क्लियर है? इसकी पीडीएफ आपको पूरी मिल जाएगी। हाँ जी, हाँ जी, नोट करना है आप इसको नोट कर सकते हैं, वरना बाकी जो पीडीएफ मिल जाएगी ना आप उसके थ्रू भी अपना वापस से बना सकते हो। अभी फिलहाल के लिए इस चीज़ को यहाँ पर थोड़ा सा समझ लो, और जो नोट कर रहे हैं वो साथ साथ में नोट कर लेंगे। ठीक है, कुछ इस प्रकार से आपकी जो सेल थ्योरी है वो यहाँ पर दी गई थी।
समझ आ रहा है बात को कि सभी सजीव वस्तुएं क्या हैं, छोटी छोटी कोशिकाओं से मिलके बनी हैं। सभी कोशिका जो है उन सब के अंदर सबसे छोटी मूलभूत इकाई कही जाती है और सब पहले से बने हुए, सब कोशिका पहले से उपस्थित कोशिकाओं से डिवीजन विधि से यहाँ पर बनते हुए दिखाई दे रहा है। सीधे सीधे समझ आ जाता है, बहुत अच्छी बात है ये तो। चलिए अब आते हैं आगे, सबने नोट कर लिया होगा। अब मैम अगर मैं बात करूं कि हम कोशिका के बारे में पढ़ रहे हैं तो क्या केवल एक ही प्रकार के जीव होंगे जो हम यहाँ पादप और जंतुओं की बात कर रहे हैं? नहीं, जीवों को भी हमने दो भागों में विभाजित किया। दो भाग, भागों में कैसे विभाजित किया? सबसे पहले लिखना है यहाँ पर एकल कोशिकीय, एकल कोशिकीय, फिर लिखेंगे बहुकोशिकीय, बहुकोशिकीय। यानी कि जितने भी अलग अलग ऑर्गेनिजम्स आप लोग पढ़ते हो, या तो वो सिंगल यूनिसेल्युलर हैं, या तो वो यूनिसेल्युलर हैं, या फिर वो मल्टी सेल्युलर हैं, या फिर वो क्या है, मल्टी सेल्युलर हैं। एकल कोशिकीय से आप नाम समझ रहे हो, जैसे कि एक बहुत प्यारा बहुत कॉमन उदाहरण जिसे हम कहते हैं अमीबा। ये स्ट्रक्चर सबने देखा होगा और इसको कहा जाता है कि ये अमर है। क्या है ये? अमर है। ये क्या है? ये अमीबा है, ठीक है, ये अमीबा है। और अमीबा को कहा जाता है amoeba is immortal, amoeba is immortal. Immortal कह लो, अमर कह लो। अमर क्यों है आखिर, ऐसा क्या है कि भैया ये अमर है? इसके अंदर भी तो बॉडी में डेथ होती होगी। नहीं मैम, इसको अमर इसलिए कहा जाता है, पहली चीज इसकी पूरी कहानी, इसकी पूरी बॉडी जो है वो एक सिंगल सेल है। हम बात करेंगे हमारे अंदर बहुत सारी कोशिकाएं हैं, हम किससे मिलकर के बने हुए हैं कि हमारे बॉडी में वही सेल, सेल से बना ऊतक, ऊतक से बने अंग, अंग से बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम्स, एंड then हम बन के यहाँ पर तैयार हो गए। लेकिन ये क्या है, इसकी पूरी बॉडी एक सिंगल कोशिका है, एक यूनिसेलुलर है, एकल कोशिकीय है। तो अगर इसका विभाजन होगा, ये अब जब टूटेगी ना तो अपना इसका जो न्यूक्लियस है ये डिवाइड होगा दो में, और ये क्या बना लेगा, अपने जैसी दो डॉटर सेल्स यहाँ पर बना के तैयार कर देगा। तो इसकी बॉडी का जो भी था वो किसमें आ गया, इसकी दोनों बेटी कोशिकाओं में आ गया, इसकी दोनों डॉटर सेल्स में आ गया, ठीक है। इस प्रोसेस को कहते हैं कि भाई बाइनरी फिजन हो गया, दो में जाकर के ये पूरी बॉडी हमारी टूट गई है। बोलो बात सबको समझ में आ रही है? किसी को कोई डाउट, दिक्कत, परेशानी? हाँ, एक से दो, दो से चार, चार से छह बन जाते हैं। तो भाई यही कहानी अमीबा के अंदर जब होती है, फिर इसकी ये वाली सेल टूटेगी दो में, फिर इसकी ये वाली सेल टूटेगी दो में, ऐसे इसकी पीढ़ी दर पीढ़ी इस बॉडी में जो था, पेरेंट के अंदर जो था, वो आने वाली पीढ़ियों में पहुंचता चला जाता है। तो इसीलिए हम कहते हैं ये क्या है, ये अमर है, क्योंकि इसकी बॉडी का जो भी मटेरियल था, इसके अंदर कोशिका में जो भी था, वो आगे आने वाली सेल्स के अंदर ट्रांसमिट हो गया।
तो ऐसी ही जो जितने भी जीव ऐसे होंगे जो केवल एक कोशिकीय दिखाई देते हैं उन्हें हम यूनिसेलुलर यहाँ पे कहते हैं, जिनकी बॉडी के अंदर एक सिंगल आपको सेल जो है वो दिखाई यहाँ पर दे रही है। चलिए, आज जिनको भी नहीं पता है, आज आपकी पहली क्लास है, ठीक है। आज आपका इससे पहले इंट्रोडक्शन था जिसमें हमने बेसिक बात की थी। आज आपकी सेल की पहली क्लास है, आप सभी आज से अपनी रेगुलर क्लासेस ले सकते हैं। सेम टाइम पर 6 से 8 बजे आप लोगों की डेली ये क्लास चलती है, सोमवार से लेकर शनिवार तक रोज़ आप अपनी क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। इंग्लिश की रशिका मैम की क्लासेस हो रही हैं और नेक्स्ट डे आपकी साइंस की क्लास जो है वो रहती है, ठीक है। ये क्या हो गए, यूनिसेलुलर हो गए, इनके अंदर एक कोशिका है और ये नाम से ही समझ में आ रहा है बहुकोशिकीय, मतलब इसके अंदर क्या होंगे, they are made up of many cells, मतलब बहुत सारी कोशिका जो है वो यहाँ पे हमें दिखाई दे रही हैं, बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर के बना हुआ है। अब अगर मैं सिर्फ ये लाइन लिखूं कि बहुत सारी कोशिकाओं से बना हुआ है, तो मैम बहुत सारी कोशिकाओं से कैसे बना हुआ है? वही कहानी कि हमारे इस बॉडी के अंदर क्या हो रहा है, डिवीजन ऑफ लेबर। देखो समझो पहले चीज को कि डिवीजन ऑफ लेबर क्या होता है। लेबर मतलब मेहनत। मैम मेरे घर में मैं अकेली हूँ, ठीक है, अब अगर मैं अकेली हूँ तो सारा काम मुझे खुद करना पड़ेगा। घर में मुझे साफ सफाई भी करनी होगी, पढ़ना भी होगा, खाना भी बनाना है, सारा काम मुझे खुद देखना पड़ेगा। लेकिन अगर मेरे घर में मम्मी है, पापा है, भाई है, बहन है, तो मैं काम को बांट दूंगी कि पापा आप ये काम कर लो, मम्मी आप ये काम कर लो, भाई जो है वो बाहर का काम कर लेगा, मैं पढ़ लेती हूँ। बांट सकते हैं। इसी प्रकार से जब आप घर में अपने काम को बांट सकते हो, जब हम अपनी बॉडी की बात करेंगे, अगर बॉडी मेरी एक कोशिका की बनी है तो केवल इसी को सारा काम संभालना पड़ेगा। और अगर बहुत सारी कोशिकाएं हैं, बहुत सारे अलग-अलग कोशिका जो हैं वो आपके अंग प्रणाली बना रहे हैं, तो हम कह देंगे कि पाचन तंत्र पाचन संभालो, श्वसन तंत्र आप जो ऑक्सीजन है उसका एक्सचेंज यहाँ पे कर लो, सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि परिसंचरण तंत्र, भैया तुम ब्लड का सर्कुलेशन संभाल लो। हम क्या कर देते हैं, हम डिवाइड कर देते हैं काम को, हम एक के ऊपर सारा बर्डन नहीं डालते हैं। समझ रहे हैं? इसी को कहा जाता है डिवीजन ऑफ लेबर। आप यहाँ पे कह सकते हो कि जितने भी बहुकोशिकीय होंगे उसके अंदर आप काम को बांट करके करवा सकते हो। क्या कर सकते हो? काम को बांट करके यहाँ पर करवा सकते हो। बोलिए, बात समझ आ रही है? तो जब भी हम कहेंगे कि भैया हमारी बॉडी किसकी बनी हुई है, यूनिसेलुलर की, मतलब सिंगल सेल के अंदर ही सारा काम हो रहा है, कुछ इस प्रकार से आप देख पा रहे हो। ये क्या है? ये आपको यहाँ पर यूग्लीना दिख रहा है। मैं पैरामीशियम की बात करूं, ठीक है, एक सिंगल बॉडी आपको दिखाई दे रही है, अमीबा हो गया, इन सब के अंदर एक कोशिका है। लेकिन जहां पर बहुत सारी कोशिकाएं होती हैं उसे हम नाम देते हैं मल्टी सेलुलर या बहुकोशिकीय। वहां पर दिखाई देता है विभक्ता या डिवीजन ऑफ लेबर। वो किसके बने हुए हैं? बहुत सारी कोशिकाओं के यहाँ पर बने हुए दिखाई देते हैं, जैसे कि कोई भी प्लांट है या कोई भी मानव है, कोई भी प्लांट है या कोई भी मानव है। बोलिए जी, समझ आ रहा है सबको?
ठीक है, तो इसी को कहा जाता है कि जितने भी आपके लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, जो भी आपके कोशिकाओं से मिलकर बने हैं, तो भैया उनके अंदर जो भी कोशिका होगी वो मिलकर के डेफिनेटली कुछ ना कुछ अंग और अंग प्रणाली बनाएगी ही बनाएगी। तो ये तो मैम एक प्रकार का विभाजन हुआ। अब मैं अगर आपसे कहूँ कि देखो भाई, धीरे धीरे करके हम इवॉल्व होते आए। सबसे पहले ल्यूवेनहॉक साहब ने क्या ढूंढा था? बैक्टीरिया ढूंढा था। उसके अंदर, उसकी कोशिका के अंदर सारा कुछ नहीं था। मतलब अगर मैं एक मानव की कोशिका को कंपेयर करूं एक जीवाणु की कोशिका से, तो उन दोनों में बहुत कुछ फर्क होगा। जीवाणु की कोशिका जो होगी वो आपको दिखाई देगी कि उसके अंदर सारे कोशिकांग उपस्थित नहीं होंगे, जो जो चीज़ें उसके अंदर होनी चाहिए थी, वो एक बेसिक स्ट्रक्चर होगा। लेकिन जब उसके अंदर और ज़्यादा चीज़ें एडवांस हो जाएंगी तो वो बन जाएगा एक मानव का या किसी भी जानवर की कोशिका। उसको हम कहते हैं यूकैरियोटिक या प्रोकैरियोटिक। एक डिवीजन यहाँ पर लिखेंगे कि जीवों को हम दो प्रकार से और पढ़ेंगे। पहला है प्रोकैरियोटिक और दूसरा आता है यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक, प्रोकैरियोटिक वो होते हैं जो आपके प्रिमिटिव रहते हैं। देखो बेसिक कहानी है, जरा एक बार दोबारा से ध्यान देना। प्रो मतलब, और एक चीज जो भी नोट कर रहा है, जो भी नोट कर रहा है चीजों को ना, वर्ड्स को ब्रेक करते हुए भी लिखते चलना। अगर तुम्हें लग रहा है कि ये फैक्टर मुझे आगे याद रखने की चीज़ है, मुझे आगे ज़्यादा हेल्प करेगी, तो आप उसको नोट ज़रूर कर लेना। अब जैसे मैंने आपको कहा प्रोकैरियोटिक, प्रो का मतलब क्या है? प्रिमिटिव। प्रिमिटिव मतलब, मतलब मैम जो बहुत पहले आया हो, है ना, पहले आया हो, प्रो प्रिमिटिव, जो जिसके अंदर ज़्यादा एडवांसमेंट नहीं हुई हो। तो जो आपको पहले आया हुआ दिखाई दे रहा है, प्रिमिटिव दिखाई दे रहा है, ओल्ड दिखाई दे रहा है, उसको हमने बोला प्रो। कैरियो वर्ड जो है वो किसके लिए आता है? एक तरीके से केंद्रक के लिए आता है, न्यूक्लियस के लिए आता है। जब हम केंद्रक की बात करेंगे तो ये भी हमारे कोशिका के अंदर पाए जाने वाला कोशिकांग कहा जाएगा, केंद्रक या नाभिक जिसको आप पढ़ते हो। हाँ, केंद्रक या नाभिक जिसको आप पढ़ते हो। तो ये हो गया हमारा न्यूक्लियस। तो जो जिनके अंदर न्यूक्लियस एक तरीके से प्रिमिटिव है, ज्यादा एडवांस नहीं हुआ था, वो प्रोकैरियोटिक। यूकैरियोटिक मतलब जिनके अंदर एडवांसमेंट दिखाई दे रही है, यू मतलब ट्रू। आप आगे और भी चीजें पढ़ोगे जहां देखोगे यू, ई यू का मतलब होता है सच्चा, ट्रू, एक तरीके से हम इसे यूज करेंगे। और कैरियो वर्ड अगेन किसके लिए आ गया? न्यूक्लियस के लिए। इसके अंदर क्या होगा, आपके जितने भी कोशिकांग हैं वो उपस्थित होंगे पूरी तरीके से डेवलप होके एडवांस रूप में, और ये क्या होगा, ये एक बेसिक स्ट्रक्चर दिखाई देगा। सबसे प्यारा उदाहरण जो हम पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं बैक्टीरिया का, यानी कि जीवाणु का।
बैक्टीरिया का यानी कि जीवाणु का। जीवाणु क्या है? जीवाणु जो है हमारा वो एक प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म देखा जाता है। कैसा भैया? प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म देखा जाता है। तुम्हें पता है तुम लोग जब एग्जाम देने जाओगे ना, आप कोई भी एग्जाम देने जाओगे तो वहां पर आपके जब SSC के द्वारा प्रश्न पूछे जाते हैं तो एग्जामिनर हमेशा अलग-अलग मूड में आते हैं, ठीक है, पेपर सेट करते टाइम पे। अब वो जब पेपर सेट कर रहे होंगे तो क्या पता उनका मूड कैसा हो, लेकिन वो सवाल जो भी रखेगा वो रखेगा इस चैप्टर से ही रिलेटेड, है ना। वो रखेंगे कैसे? इन चैप्टर से ही रिलेटेड कि भैया सेल में क्या था, आपकी बॉडी में क्या काम हो रहा है, पादप में क्या था। वो ये नहीं पूछने वाले कि आप कहाँ पढ़े थे, किससे पढ़े थे, है ना, किस प्रकार से मैडम का क्या बायोडेटा था। तो ज़रा ध्यान यहाँ बना लो, फोकस ज़रा यहाँ बना लो। नहीं मैम हम सुधरेंगे थोड़ी। ये हर एग्जाम के लिए आपके लिए यूजफुल है। आप कोई भी एग्जाम देंगे उसके लिए जो सीरीज़ है आज से जो स्टार्ट की गई है, आप डेली बेसिस पे अपनी ये जो क्लासेस हैं इनको लीजिए, इंग्लिश की हो चाहे वो साइंस की हो, आपके हर एक एग्जाम के लिए हेल्पफुल है। इसीलिए बेसिक से, इसीलिए इसका नाम है A to Z. अब पढ़ना है तो एग्जामिनर की भावनाओं समझ को उनको ध्यान में रख करके पढ़ना। चलिए तो क्या कहेंगे आप कि मैम ये जो जीवाणु है इसके अंदर क्या-क्या ऐसी विशेषताएं होंगी जो मुझे देखने को मिलेंगी। सबसे पहली बात, इसके अंदर मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस देखा जाएगा। मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस नहीं होगा, मतलब ठीक है, एब्सेंट होगा। आप कह सकते हो कि झिल्ली बाधित, झिल्ली बाधित केंद्रक अनुपस्थित है। अब प्रिमिटिव है तो प्रिमिटिव के अंदर भाई जरूरी तो नहीं है कि भाई उसके अंदर आपका हर एक चीज उपस्थित हो, उस टाइम पर ज्यादा एडवांसमेंट नहीं हुआ था। तो यहाँ क्या हो जाएगा, झिल्ली बाधित न्यूक्लियस नहीं होगा। और यहाँ पर जस्ट विपरीत कि यहाँ पर मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, मतलब केंद्रक के ऊपर क्या होगी, झिल्ली होगी। मेम्ब्रेन बाउंड न्यूक्लियस जो है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, झिल्ली बाधित केंद्रक। ठीक, फिर आती है बात कि चलो मैम ये भी ठीक है, इसके अलावा हमारे इस प्रिमिटिव कोशिका के अंदर और क्या-क्या चीजें हो सकती हैं। वो एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जिसे हम कहते हैं डीएनए। अब ये डीएनए इसके अंदर भी है, डीएनए इसके अंदर भी है, बट फर्क इतना है, आप जो डीएनए पढ़ते आए हो, देखो जिसने भी डीएनए देखा होगा ना वो कुछ इस आकार का दिखाई देता है कि मैम ऐसा डीएनए हमें देखने को मिलता है। मगर यहाँ प्रोकैरियोटिक में जो डीएनए होगा देखिए भाई इधर प्रोकैरियोटिक के अंदर जो डीएनए है वो कैसा है मैम? सर्कुलर है, मतलब गोलाकार है। जो नोट कर रहा है साथ में नोट जरूर कर ले, इसका डीएनए कैसा होगा? कुछ इस प्रकार का गोलाकार हमें यहाँ पर दिखाई देगा। आप जब डीएनए देखते हो अपनी बॉडी में, जब आप डीएनए देखते हो, ह्यूमंस का देखते हो, हम उस डीएनए को कैसे पढ़ते हैं कि मैम एक डीएनए है, ये डीएनए का धागा है, ये आगे जाकर के एक प्रोटीन आएगा, हिस्टोन का प्रोटीन, उससे लिपटता हुआ चलता है और आगे जाकर के ना कुछ ऐसे गुणसूत्र बना करके तैयार कर देता है, क्रोमोसोम्स बना के तैयार कर देता है। यही चीज हमें कहाँ देखने को नहीं मिलेगी, वो होंगे प्रोकैरियोटिक। मतलब जो यहाँ पे कम है, जो यहाँ पर एडवांस नहीं हुई है, वो चीजें यहाँ जाकर के आपकी एडवांस होकर के दिखाई देंगी। कैसे दिखाई देंगी तो भैया देखो जरा यहाँ पर, इसका डीएनए गोलाकार है, क्या इसके अंदर हिस्टोन नाम का प्रोटीन है? हिस्टोन प्रोटीन एब्सेंट, ठीक है, हिस्टोन प्रोटीन यहाँ पे नहीं होगा। और यहाँ बात करूं तो डीएनए कैसा होगा, वही आपका लीनियर डीएनए दिखाई देगा और यहाँ पर हिस्टोन प्रेजेंट होगा, ठीक है, रेखाकार डीएनए। डीएनए आपको समझ आया कि डीएनए क्या है? डीएनए होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल। डीएनए एक आनुवांशिक पदार्थ के तौर पे काम करता है जो हमारी बॉडी से अपने आने वाली पीढ़ी की बॉडी के अंदर जो सूचनाएं होती हैं उनको लेकर के जाने का कार्य करेगा। तो डीएनए से समझ पाए कि मैम डीएनए डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल, जिसके अंदर आपका कुछ शुगर भी होगा, कुछ फॉस्फेट भी होंगे और कुछ नाइट्रोजन के बेस भी आपको दिखाई देते हैं। बेटा ये बैच हर एक एग्जाम के लिए है, लेकिन जो CHSL की तैयारी कर रहे हैं ना, तो पहले जरा समझने का प्रयास किया करो, पहले ही परेशान ना हो जाया करो। इसके अंदर क्या होगा, इंटरनल स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो कुछ और ऑर्गेनेल्स, कुछ कोशिकांग होंगे, सारे कोशिकांग आपको दिखाई नहीं देंगे, ठीक है, सारे कोशिकांग जो है वो आपको दिखाई नहीं देते हैं। नहीं पढ़ना मैम, नहीं पढ़ना है ना, बस इसके अंदर क्या है, राइबोसोम्स हैं। तो मैम इसके अंदर क्या होंगे, इसके अंदर क्या राइबोसोम्स नहीं होंगे? इसके अंदर भी राइबोसोम्स हैं। तो बताओ फर्क क्या है दोनों में, जल्दी बताओ एक बार, फर्क क्या होगा दोनों में? मैम इसके अंदर जो राइबोसोम्स होंगे, राइबोसोम का मतलब जो हमारी प्रोटीन फैक्ट्री होती है, जो कोशिका के अंदर प्रोटीन बनाने वाली कोशिकांग है, कोशिकांग यानी कि जो कोशिका के अंदर पाए जाने वाले उसके अलग-अलग अंग हैं। यहाँ जो राइबोसोम होंगे, एक डिफरेंस यहाँ पर नोट कर लेना, 70S टाइप के होंगे। ये हम आगे जब राइबोसोम्स पढ़ेंगे तो डिटेल में आपको क्लियर करेंगे। यहाँ जो राइबोसोम्स होते हैं वो 80S टाइप के देखे जाते हैं। दोनों का सबसे बड़ा अंतर जो हमेशा आपसे पूछा जाता है कि भाई यहाँ राइबोसोम्स कैसे हैं और यूकैरियोटिक में राइबोसोम्स जो होंगे वो कैसे दिखाई देंगे, ठीक है।
हाँ, यहाँ अगर मैं बात करूं, यहाँ आपको केवल यूनिसेल्यूलर दिखाई देते हैं, केवल एकल कोशिकीय। जितने भी यहाँ पर जीव होंगे वो कैसे हैं, यूनिसेल्यूलर हैं, या आप कहोगे एकल कोशिकीय। लेकिन यहाँ प्रोकैरियोटिक के बाद यूकैरियोटिक के अंदर आपके यूनिसेल्यूलर भी हैं और मल्टी सेल्यूलर भी हो जाएंगे, मतलब एकल कोशिकीय भी हैं और बहुकोशिकीय भी होंगे। क्लियर है? हम्म, तो भैया ये कहानी होती है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक के बीच में जो आप अंतर देखते हो। अगर आप किसी भी एक प्रोकैरियोटिक सेल को देखोगे तो वो हमें कुछ ऐसी दिखाई देती है, एक जीवाणु की सेल दिखाई दे रही है। ये क्या है? ये प्रोकैरियोटिक सेल है। नाम से मतलब समझे, प्रो मतलब प्रिमिटिव, कैरियो मतलब जो आपका न्यूक्लियस जो है इसके अंदर कैसा होगा, न्यूक्लियस इसके अंदर प्रिमिटिव होगा, झिल्ली उसके ऊपर नहीं होगी। कुछ ही अंग इसके ऐसे होंगे जहां पर झिल्ली उपस्थित होगी। जब भी हम कोशिका की बात करते हैं ना, आपको ये कोशिका दिखाई दे रही है, इस कोशिका के अंदर क्या भरा हुआ होता है? इस कोशिका के अंदर यहाँ पूरी बीचों बीच में क्या भर रहा है मैम? साइटोप्लाज्म भर रहा है। बोलो, ये तो मैम कोशिका हो गई, ठीक है, ठीक है। इसके अंदर ये जो भर रहा है दिस इज साइटोप्लाज्म. क्या है भाई? साइटोप्लाज्म। अब एक बहुत बड़ा फर्क समझना कि मैम कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर अगर साइटोप्लाज्म है और इसी तरल पदार्थ के अंदर तैरते हुए मुझे क्या दिख रहे हैं, मेरे छोटे छोटे से कुछ कोशिकांग हैं जो कि हम पढ़ेंगे आगे कि भैया नाभिक है यानी कि केंद्रक है, सूत्रकणिकाएं हैं, ribosome, lysosome, Golgi bodies, endoplasmic reticulum या अंतःप्रद्रव्यी जालिका, ऐसे बहुत सारे अलग अलग कोशिकांग हमारे इस कोशिका के अंदर तैरते हुए दिख रहे हैं। ये जो द्रव्य इसके अंदर भरा हुआ है जिसमें वो तैर रहे हैं वो है साइटोप्लाज्म। अगर किसी ने कभी ध्यान दिया हो, किसी ने कभी पढ़ा हो या जिसने ना भी पढ़ा हो, वो एक चीज याद रखना, यहां पर एक टर्म आएगी जिसे कहेंगे प्रोटोप्लाज्म। क्या कहेंगे? प्रोटोप्लाज्म। आपके मन में आएगा कि मैम ये प्रोटोप्लाज्म और ये साइटोप्लाज्म, क्या ये दोनों सेम है? क्या ये दोनों सेम है? किसी के, किसी भी कोशिका के अंदर अगर मैं द्रव्य भर रही हूं तो मैंने उसे क्या बोला? साइटो। कोशिका है तो साइटो वर्ड यूज कर लिया, सेल, साइटो, साइटोप्लाज्म हो गया। अगर मैंने बोला प्रोटोप्लाज्म तो प्रोटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म में क्या अंतर है, कौन बताने वाला है?
कौन बताने वाला है? जल्दी से बताओ बेटा। हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका चल रहा है। पीडीएफ abhinay maths application पे आपको मिल जाएगा, जिन्होंने डाउनलोड नहीं किया है वो सब डाउनलोड कर लें, वो डाउनलोड यहाँ पर कर लें। हाँ, आपको लग रहा है ना मैम ये दोनों शायद सेम होंगे, मे बी सेम हो सकते हैं। अगर मैं साइटोप्लाज्म की बात कर रही हूँ तो ये तो केवल इस कोशिका का भरा हुआ द्रव्य है। मान लो अगर मैं इसके अंदर, अगर मैं इसके अंदर यहाँ इस न्यूक्लियस को भी बिठा दूं, इस न्यूक्लियस को भी मैं यहाँ पे बिठा दूं और मैं कहूँ ये भी द्रव्य भी है और केंद्रक भी है, अब मेरे सामने जो है वो प्रोटोप्लाज्म है। मतलब प्रोटोप्लाज्म को आप लिख सकते हो कि दिस इज साइटोप्लाज्म, कोशिका द्रव्य प्लस केंद्रक प्लस न्यूक्लियस। अगली बारी अगर ऐसा कुछ भी आता है तो इस पॉइंट को जरूर याद रखना, कोशिका द्रव्य प्लस केंद्रक को हम प्रोटोप्लाज्म यहाँ पर कहते हैं। ये जीवित कहा जाता है। प्रोटोप्लाज्म क्या है? लिविंग है। क्या है? जीवित है। ये ऐसा फैक्ट है जो बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें कंफ्यूज होते हैं और करके आते हैं गड़बड़, है ना। करके तो मैम आते ही आते हैं। हाँ, और जब कुछ ना मिले, जब कुछ समझ में ना आए, जब मैडम रिस्पॉन्ड ना करें आपको, मैम चाहती है कि भाई कंटेंट पे ध्यान दे लें, आपको चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाए, तो कह दो मैडम क्लास तो रिकॉर्डेड है, क्या फ़र्क पड़ रहा है, हैं, क्या फ़र्क पड़ रहा है बताओ। इधर ध्यान दे लो ज़रा, है ना, फोकस यहाँ बना लिया करो कभी। एग्जामिनर, मैंने क्या कहा, तुम्हें अपनी घर वालों की नहीं, तुम्हें किसकी चिंता करनी है, तुम्हें उस एग्जामिनर की भावनाओं की चिंता करनी है। यार वो कैसा सवाल बना सकता है, इसे कहते हैं स्मार्ट स्टडी। हार्ड वर्क, किताबें उठाई, रट्टा मार रहे हैं, पढ़ रहे हैं, करे जा रहे हैं, सब कर रहे हैं। मैम थोड़ा दिमाग से खेलेंगे हम बढ़िया तरीके से, ठीक है। सो अब इन्हीं सारे इसके अंदर जितने भी कोशिकांग आप लोग देखेंगे अलग-अलग प्रकार से इस सेल के अंदर जो आपको कोशिकांग दिखाई देते हैं, इन सब कोशिकांग को इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा देखा गया। उस इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की खोज करी थी नॉल और रस्का ने। किसने करी थी? नॉल और रस्का ने। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, याद रखिएगा। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप। अब तक तो आपने देखा ना कि किस प्रकार से रॉबर्ट हुक साहब और एंटोनी वैन ल्यूवेनहॉक साहब जो माइक्रोस्कोप यूज कर रहे थे, गिटार की तरह सा लग रहा था मैम, वो तो प्रॉपर्ली बना भी नहीं था। लेकिन पहला जो आपका इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप बना था, है ना, उसकी खोज करी थी नॉल और रस्का ने 1940 में। नॉल एंड रस्का इन 1940।
कब डिस्कवर हुआ? 1940 में। क्या करी थी? खोज करी थी। किसकी करी थी? इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की करी थी। जब इसकी खोज हुई थी ना तो सबसे पहली बार जो कोशिकांग दिखे थे, देखो कुछ इस प्रकार से थे। ये गोल्गी काय दिखा, क्लोरोप्लास्ट दिखा था, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दिखा, कुछ इस प्रकार से आपके ये मुख्य कोशिकांग आपको दिखाई दिए। अब यहाँ तक तो समझ में आ गया कि मैम सेल क्या है, किसने बनाया, कहाँ से बना, कौन-कौन इसकी डिस्कवरी में यहाँ पर शामिल है और किस प्रकार से आपको ये कोशिकांग जो है वो दिखाई दिए हैं। फटाफट से बताओ, क्लियर है? किसी को कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम? फटाफट से। यही कहलाती है कि मैम हमारे जितने भी अलग-अलग कोशिकांग हैं इन सब को बोला जाता है सेल ऑर्गेनेल्स। क्या नाम देते हैं हम इन्हें? सेल ऑर्गेनेल्स। यानी कि सेल तो मैम हम समझ गए, लेकिन सेल के अंदर पाए जाने वाले, सेल यानी कि कोशिका के अंदर पाए जाने वाले जितने भी अंग हैं उसको हम कोशिकांग बोलते हैं या इंग्लिश में सेल ऑर्गेनेल कहते हैं। इस सेल ऑर्गेनेल मतलब ओवरऑल जो हम बात करते हैं कि भाई इसकी खोज किसने करी थी, इसकी खोज करी Christian de Duve, Christian de Duve ने। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, जरूर नोट कर लेना। क्रिश्चियन डी दवे ने क्या करी थी? अरे भैया पढ़ लो, सेल ऑर्गेनेल्स यानी कि कोशिकांग की खोज यहाँ पर सबसे पहली बार करी गई थी। अब उन्हीं कोशिकांग के बारे में हमें पढ़ना है कि किस प्रकार से आपके जो अलग-अलग कोशिकांग होते हैं वो आपके देखे जाते हैं। आओ जरा देखते हैं, आओ जरा देखते हैं। अच्छा, उससे पहले मुझे एक बार एक थम्स अप का साइन भेजो फटाफट से कि यहाँ तक मैम हमें कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई समस्या नहीं होगी, कोई नहीं है। अगर कोई डाउट है तो फटाफट से एक बार आप लोग पूछ सकते हैं। नोट्स कैसे बनाए बेटा? नोट्स आप साथ साथ भी बना सकते हो, जिनको लग रहा है कि हम साथ साथ में चल पा रहे हैं साथ साथ आप नोट्स बना सकते हो, और जिनको लग रहा है कि मुझे बाद में पीडीएफ के थ्रू नोट्स बनाने हैं वो पीडीएफ के थ्रू भी अपने नोट्स यहाँ पर बना सकते हैं। PDF complete with diagrams with annotations and without annotations आपकी अपलोड करा दी जाएगी। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं इसी सेल ऑर्गेनेल की, इसी कोशिकांग की, तो इस कोशिकांग के अलग-अलग जो हिस्से हैं वो हम यहाँ पर पढ़ेंगे कि मैम ये अगर मैं बाहरी झिल्ली से लेकर के अंदर के सभी कोशिकांगों को देखूं तो क्या-क्या पाए जाते हैं और किन-किन मात्रा में कुछ अलग चीज भी अगर है तो वो क्या हमें देखने को यहाँ पर मिल जाएगी।
हाँ, इसके अलावा इसके अलावा ये और हमें याद रखना है कि अगर मैं किसी भी सेल के कंपोजिशन को देख रही हूँ तो इसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारा पानी जो है वो उपस्थित होता है। सबसे ज़्यादा मात्रा में 70 से 90 परसेंट क्या है, पानी देखा जाएगा। प्रोटीन्स की बात करूं तो 10 से 15 परसेंट हमारे प्रोटीन्स होते हैं। इसके बाद अगर कार्ब्स की बात करें, मतलब शर्करा की बात करें, तो ये सब चीज़ें कहाँ होती हैं, हमारे सेल के अंदर ही दिखाई दे रही है। ये मात्र तीन परसेंट है। लिपिड्स जिन्हें हम वसा के तौर पे पढ़ते हैं दो परसेंट है। न्यूक्लिक अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल जो आपने अगर सुने हो कि मैम डीएनए और आरएनए दो प्रकार के होते हैं, ये हमारे पाँच से सात परसेंट हमें दिखाई देते हैं। और कुछ आयंस जैसे कि क्लोरीन का आयन है, ठीक है, मैग्नीशियम के आयन हो गए, M G two plus, C O three two negative, ये ऐसे कुछ आयंस एक परसेंट हमें दिखाई देते हैं जो सेल के, जो कोशिका के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण यहाँ पर दिख रहे होते हैं। अब बात करते हैं कि मैम अगर मैं किसी भी कोशिका को यहाँ पर देख रही हूँ तो उसके अंदर कुछ अलग-अलग इस प्रकार से अंग जो हैं वो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। बेटा हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका जो है वो चल रहा है, हिंदी इंग्लिश दोनों में जो है वो आपका चल रहा है। जिसे पढ़ना होता है, जिसको लगन होती है ना, उन्हें इन सब चीज़ों से मतलब नहीं होता, उसको सिर्फ पढ़ाई दिखाई देती है, उसको केवल ये दिखाई देता है कि हम किस प्रकार से अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, उसे दुनिया भर की चीज़ों से मतलब नहीं होता है ना। और जिसे नहीं पढ़ना होता वो कमेंट सेक्शन में भी नहीं पढ़ेगा, वो अकेले भी नहीं पढ़ेगा, और जो पढ़ने वाला होगा वो चैट बॉक्स बंद करके भी पढ़ेगा। चलिए, इन सभी कोशिकांग की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले एक चार्ट यहाँ पर देखना कि अगर आप अलग-अलग देखोगे तो मैम इनमें से कुछ ऐसे होते हैं जिनके ऊपर झिल्ली होती है और कुछ ऐसे होते हैं जिनके ऊपर झिल्ली नहीं होती, और कुछ ऐसे होते हैं जिनके ऊपर एक के अलावा दो झिल्लियां होती हैं। तो अगर हम सेल चैप्टर की बात कर रहे हैं, यहाँ से कई बार और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवाल ये रहते हैं कि भाई कौन से ऐसे कोशिकांग हैं जिनके ऊपर झिल्ली दोहरी है, जिनके ऊपर एकल झिल्ली है या जिनके ऊपर झिल्ली है ही नहीं है। आपने यहाँ पर ढेर सारे कोशिकांग देखे, गोल्गी काय है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जिसे हम कहते हैं कि भाई अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, ये दो प्रकार की होती है। हमने कहा राइबोसोम्स प्रोटीन फैक्ट्री है, यहाँ पे आपका केंद्रक दिखाई दे रहा है, कुछ वैक्यूल्स हैं, कुछ लाइसोसोम हैं। इन सब में ज़रूरी नहीं है कि सबकी जो आउटर झिल्ली है वो सेम हो। अब बोलो मैम आउटर झिल्ली क्या होती है, आओ ज़रा ध्यान दो इधर, भाई हद कर देते हो तुम लोग कभी कभी। सेल ऑर्गेनेल्स यानी कि कोशिकांग। अब इस डायग्राम को जो बना रहा है वो साथ साथ में बना ले।
कि मैम मेरे पास एक Cell है, ठीक है, इस Cell की एक झिल्ली तो मुझे दिखाई दे रही है, अंदर की तरफ कहीं यहाँ पर नाभिक बैठा होगा, इस नाभिक के बराबर में, इस नाभिक के बराबर में कुछ ऐसी संरचना दिखाई देती है जिसे हम अंतःप्रद्रव्यी जालिका का नाम यहाँ पर देते हैं। कुछ गोल्गी बॉडीज भी मुझे यहाँ पर दिख रही होंगी जिसे हम गोल्गी काय कहेंगे। कुछ छोटे छोटे लाइसोसोम्स दिखाई देते हैं। अभी डिटेल में सब पढ़ लेंगे, पहले इतना समझ लो जो मैम आपको समझा रही हैं। ये जो मुझे केंद्रक दिखाई दिया बीचों बीच में बैठा हुआ, इसके अलावा एक झिल्ली आपने ये बनाई, जहां पर जिस कोशिका के अंदर एक झिल्ली दिखाई दे जिसे हम नाम दे रहे हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, प्लाज्मा झिल्ली या प्लाज्मा मेम्ब्रेन, वो कैसी होगी? वो हमारी जंतु कोशिका होगी। बोलो मैम आपने कैसे पहचाना कि ये जंतु कोशिका है? एक्चुअली में जिसके अंदर केवल एक झिल्ली होती है वो हमारी जंतु कोशिका होती है, क्योंकि उसके अंदर एक और झिल्ली जिसे कहते हैं Cell वॉल या कोशिका भित्ति, वो एब्सेंट होती है, वो हमारी यहाँ पर नहीं होती है। तो आप कह सकते हो कि भैया ये क्या है, एक एनिमल Cell है। क्या है ये? एक एनिमल Cell या एक जंतु कोशिका मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है, एक जंतु कोशिका मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। क्यों? Only plasma membrane is present, only plasma membrane is present. Hindi वाले लिखेंगे केवल, केवल प्लाज्मा झिल्ली उपस्थित है, केवल प्लाज्मा झिल्ली उपस्थित है, ठीक है, केवल प्लाज्मा झिल्ली यहाँ पर उपस्थित है। तो फिर मैम इसके अलावा भी कोई झिल्ली होती है? डेफिनेटली होती है। जब हमने जंतु कोशिका की बात करी, अब जब मैं प्लांट Cell को देखूंगी, ये हमारा एनिमल Cell है। अब अगर मैं यहाँ पर ही प्लांट या पादप कोशिका को देखूं, पादप कोशिका को देखूं, तो देखो भाई वापस से आ जाओ इस डायग्राम को, जो बना रहा है वो साथ साथ में बना लेगा कि मैम एक लेयर तो मेरी ये रही, एक सिंगल लेयर है, एक झिल्ली यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गई। मैम इसके अलावा ना एक झिल्ली और यहाँ पर उपस्थित होती है, उसको भी ध्यान देना है, जो इसके जस्ट अंदर की तरफ मुझे आती हुई दिखाई देगी, ठीक है। तो आप इसे कह सकते हो कि भैया ये दो झिल्लियां जो दिख रही हैं, इसमें बाहर वाली क्या है, Cell वॉल है यानी कि कोशिका भित्ति है।
कोशिका भित्ति है और अंदर वाली क्या है मैम? सेल मेम्ब्रेन या प्लाज्मा मेम्ब्रेन इसको कहा जाता है, या प्लाज्मा मेम्ब्रेन इसको कहा जाता है, प्लाज्मा की झिल्ली। ऐसा नहीं है कि अगर वो सेल मेम्ब्रेन लिख देगा तो तुम कह दोगे नहीं नहीं ये तो आउट ऑफ सिलेबस है, मुझे नहीं पता ये कहाँ से आ गया, ये तो मैडम ने नहीं पढ़ाया है ना। सिंपल सी बात है, दोनों ही चीजें हैं। कमेंट दुनिया अलग ही चलती है तुम लोगों की। तो ये दो झिल्लियां किसकी हुई? एक सेल, एक सेल वॉल है, एक कोशिका भित्ति है, बाहर की तरफ होगी हमेशा, अंदर की तरफ प्लाज्मा झिल्ली दिखाई देगी। फिर आपको अंदर की तरफ ये जो भरा हुआ हमें द्रव्य दिखाई देता है, ठीक है, अंदर की तरफ हमें जो द्रव्य भरा हुआ दिखाई देता है वो आपको दिखाई देगा, जिसको हम क्या नाम देंगे? साइटोप्लाज्म नाम देंगे। और इसी के अंदर हमारे छोटे-छोटे कोशिकांग उपस्थित होते हैं। एक तरफ हमारा नाभिक है, बाकी सभी जो ऑर्गेनेल्स हैं, बाकी सभी जो कोशिकांग हैं वो दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले हम जंतु कोशिका की जब बात करते हैं और पादप कोशिका की जब बात करते हैं तो बेसिक डिफरेंस क्या है कि भाई कोशिका भित्ति का, कोशिका भित्ति केवल और केवल प्लांट सेल में आपको दिखाई देती है। किसकी बनी हुई दिखाई देती है? देखिए इधर, अब यही चीजें अभी पांच मिनट बाद जब मैं सवाल पूछूंगी तो सबके होश उड़ जाएंगे कि मैम ये क्या पूछ लिया। प्लांट सेल के अंदर क्या है? सेल वॉल प्रेजेंट। क्या होगा भैया? कोशिका भित्ति उपस्थित है, कोशिका भित्ति पाई जाती है। किससे मिलकर के बनी हुई है? सेल्यूलोज की बनी हुई दिखाई देती है, सेल्यूलोज, ठीक है, सेल्यूलोज की प्लांट सेल के अंदर, सेल्यूलोज की प्लांट सेल या पादप कोशिका के अंदर जो कोशिका भित्ति है वो हमारी बनी हुई दिखाई देती है। तो एक एक करके इन सभी कोशिकांगों को अब हमें पढ़ना है कि क्या किस प्रकार से हमारा देखा जाता है। सबसे पहले हेडिंग डाल लो कोशिका भित्ति के बारे में। सबसे पहली हेडिंग क्या पड़ेगी मैम? सेल वॉल के बारे में, यानी कि कोशिका भित्ति के बारे में। कोशिका भित्ति। अब कोशिका भित्ति क्या है? एक तरीके से आउटर लेयर है, सबसे बाहरी झिल्ली है। क्या है भाई? सबसे बाहरी झिल्ली है। और बाहरी झिल्ली होने के साथ साथ ये केवल पादप कोशिका में उपस्थित होती है, ये जंतु कोशिका में नहीं मिलेगी, बाकी आपको कवक में दिख जाएगी, जीवाणु में दिख जाएगी, शैवाल में दिख जाएगी, तो मतलब अलग-अलग जीवों में दिखेगी, लेकिन जंतुओं के अंदर नहीं दिखाई देगी। और ये सवाल सबसे ज्यादा पूछा जाता है, ठीक है। नहीं, ग्लाइकोजन से नहीं, सेल्यूलोज से बनी होती है। जब हम कहते हैं ना कि हमारी बॉडी में हम सुबह से मैडम व्रत रखे हैं, उपवास रखे हैं, हम खाना नहीं खाए हैं, जो भी मतलब कोई अगर रखा हो कभी, और आप कहो मैडम शरीर के अंदर ना ऊर्जा नहीं रही, अब सुबह से खाली पेट बैठे हैं और कुछ भी नहीं खाया है, ऊर्जा नहीं है, तो उस टाइम पे हमारे शरीर में मांसपेशियों के अंदर जो ग्लाइकोजन स्टोर होता है ना, वो ग्लाइकोजन टूट करके ग्लूकोज बनाता है और वो बॉडी के अंदर एनर्जी देता है। क्या देता है? एनर्जी देता है। तो अगर मैं बात कर रही हूँ उस ग्लाइकोजन की या इस सेल्यूलोज की या स्टार्च की, ये सब शर्करा इनके अंदर पाई जाती है। तो सेल्यूलोज के अंदर भी शर्करा है, ग्लाइकोजन के अंदर भी है, स्टार्च के अंदर भी है, लेकिन ग्लाइकोजन कहाँ होगा? जंतुओं के अंदर, उनकी मांसपेशियों में इकट्ठा होकर के, उनके लिवर के अंदर इकट्ठा होकर के रहता है। जैसे मम्मी चावल के डब्बे में पैसे छिपा के रख देती है कि जब इमरजेंसी होगी तभी निकालूंगी, वरना मैं इसको बाहर नहीं निकालूंगी, ये मेरे पैसे छिपे हुए पैसे हैं। उसी प्रकार से आपके शरीर के अंदर जब ऊर्जा की ज़रूरत इमरजेंसी के टाइम पर होती है, तब हमारी बॉडी का ग्लाइकोजन कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज के अंदर। ये सब आगे आगे हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। और इसी प्रकार से एक चीज़ और याद रखना कि ये सब शर्करा के अंदर हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि मैम एक ग्लाइकोजन की अगर मैं बात कर रही हूँ, या स्टार्च हमारे प्लांट्स के अंदर, पादप के अंदर खाना स्टोर करके रख रहा है, इकट्ठा करके रख रहा है, जब ज़रूरत होगी तो मैम ग्लूकोज में टूट जाएगा। ये सारे काम हमारे आगे हम देखेंगे। तो सबसे पहले सेल वॉल, सेल वॉल कहाँ है? ओनली इन प्लांट सेल, केवल और केवल कहाँ मिलेगी? पादप कोशिका में। सीधा सवाल आता है भाई, देखो यहां से, केवल पादप कोशिका में, मतलब जंतुओं में नहीं है। और अगर मैं बात करूं कि ये किन किन के अंदर कैसे दिखाई देती है, तो ये आउटर लेयर है, बाहरी झिल्ली है, आउटर लेयर या बाहरी झिल्ली, ठीक। एक टेबल बनाना, प्लांट्स या पादप, फिर बात करेंगे बैक्टीरिया या जीवाणु, और अब बताओगे आप लोग, फिर करेंगे मैम शैवाल की यानी कि एल्गी, फिर बात करते हैं हम यहाँ पर कवक के बारे में यानी कि फंजाई। इन सब के अंदर अगर पूछा जाए कि भैया सेल वॉल, कोशिका भित्ति किससे मिलकर के बनी हुई है, किससे मिलकर के बनी हुई है, सबसे पहले पादप की बात। तो चलो पादप के अंदर तो मैम हमने अभी डिस्कस कर लिया कि भैया किसकी है, सेल्यूलोज की बनी हुई है। जीवाणु में किसकी बनी होती है, सोचो जरा और फटाफट से आंसर बताओ, जल्दी जल्दी से आंसर बताओ। किसकी मिलकर के आपके बैक्टीरिया के अंदर ये कोशिका भित्ति जो है वो बनी हुई है। आउटर लेयर है, सबसे बाहरी संरचना है, केवल जंतुओं में नहीं पाई जाएगी, केवल जंतुओं में नहीं पाई जाती है। काइटिन की, ये देखो, ये ये जीवाणु में काइटिन लगा रहे हैं।
अरे बैक्टीरिया है, याद रखना मैम, पेप्टाइडोग्लाइकन, एक नाम याद रखेंगे पेप्टाइडोग्लाइकन, ठीक है, प्लस म्यूरिन। किस किस की बनी होती है? पेप्टाइडोग्लाइकन और म्यूरिन की। पेप्टाइडोग्लाइकन और म्यूरिन की बनी हुई दिखाई देती है। अब सवाल कि मैम यहां किसकी होगी, शैवाल के अंदर किसकी दिखाई देगी? शैवाल के अंदर किसकी दिखाई देती है? जल्दी से। वेरी गुड मैम, जहां पादप की बात आई थी तब भी अगर सेल्यूलोज था तो एल्गी की बात करूंगी तब भी हमारा सेल्यूलोज ही हमें दिखाई देता है, यानी कि शैवाल के अंदर भी किसकी होती है? सेल्यूलोज की होती है। कवक की जब बात करी जाती है तो कवक के लिए नाम लिख लेना यहाँ पर काइटिन। काइटिन की बनी हुई हमें दिखाई देती है, कवक के अंदर काइटिन की बनी हुई। जब भी कोशिका भित्ति पे सवाल आता है इन चारों पांचों में से आपसे एक आधा तो पूछ ही लेते हैं कि भैया किस प्रकार से इनकी जो बैक्टीरिया, इनकी जो सेल वॉल है वो आपको अलग-अलग बनती हुई दिखाई दे रही है। और यही सेल वॉल, यही सेल वॉल हमें कुछ इस प्रकार से दिखती है। देखिए पादप कोशिका में बाहरी झिल्ली दिख रही है, बिल्कुल आउटर लेयर है। ये सेल अंदर की तरफ है और बाहर की तरफ इसकी झिल्ली है। ये तीन झिल्लियों में बटी हुई होगी, एक प्राइमरी होगी, एक सेकेंडरी होगी और एक मिडिल वाली होगी। जब भी ऐसे बात आती है ना मैम, एक पहली है एक दूसरी है, तो बीच में एक मध्य वाली तो अपने आप ही आ जाती है। प्राइमरी, सेकेंडरी और बीच में एक मध्य वाली। देखो जरा इधर ध्यान दो, ये क्या हो गया, अंदर की तरफ सेल है, आपको दिखाई दे रहा है जो बीच का स्पेस है, इसे हमने बोला मिडिल लैमेला। अंदर की तरफ जो है वो दोहरी या सेकेंडरी नंबर की बात करेंगे और पहली प्राथमिक वाली जो होगी वो आपको सबसे बाहर की तरफ दिखाई दे रही है। तो कोशिका भित्ति तीन झिल्लियों की बाहरी तरफ मिलके बनी हुई दिखाई दे रही है। कहाँ दिख रही है ये हमें? प्लांट्स के अंदर, पादप के अंदर। क्या क्या है? पहली झिल्ली प्राइमरी वाली प्राथमिक दिखाई दे रही है, प्राथमिक झिल्ली, ठीक है। फिर सेकेंडरी वाली जो है वो अंदर होगी। कभी ये मत सोचना कि मैम पहली आ गई फिर दूसरी लगा दूं, नहीं, दूसरी वाली जो होगी वो सबसे अंदर है। मध्य वाली, मिडिल वाली तो हमें सीधे सीधे समझ में आ रहा है कि ये मध्य लेमेला जो है ये कहाँ होगी, मध्य में होगी। ये बाहर है और ये हमारी आंतरिक झिल्ली दिखाई देती है, ठीक है, आंतरिक झिल्ली। बोलो भाई, कहानी समझ में आ रही है सबको? कहानी समझ में आ रही है?
हाँ जी, तो ये तीन लेयर्स जो हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। मिडिल लेमेला जो है वो आपको यहाँ पर मध्य में दिखाई देगी, बिल्कुल सही। हाँ, और इसी के अंदर ना आपको जो पेक्टिन नाम का, देखो इधर ये जो मध्य वाली है इसमें लिख लेना, यहाँ पर पेक्टिन जो है वो पाया जाता है। पेक्टिन मतलब ये किससे मिली मिल, मिलकर के बनी है, तो पेक्टिन होगा। इसके अंदर कैल्शियम के और मैग्नीशियम के सॉल्ट जो हैं वो आपको दिखाई देंगे, कैल्शियम के और मैग्नीशियम के। तो तीन लेयर्स के नाम लिखेंगे, सबसे पहले प्राथमिक वाली, फिर दूसरी हो जाएगी आपकी मध्य वाली मिडिल लेमेला जो पेक्टिन की बनी है, इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट हैं, और अंदर वाली सेकेंडरी झिल्ली जिसमें आपको सुबेरिन, सेल्यूलोज इस तरीके के जो अलग अलग एंजाइम्स हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं। जो भी लिख रहा है, जो भी लिख रहा है वो यहाँ पर साथ साथ में लिखता चलेगा, ठीक है भाई। पहली वाली प्राइमरी वाली, जब सेल की ग्रोथ होती है ना तो ये प्राइमरी वाली प्राथमिक वाली ग्रो करती हुई दिखाई देती है। दूसरी वाली मैंने बोला मध्य लेमेला, मिडिल लेमेला। ये मिडिल लेमेला के अंदर दो चीज याद रखनी है, एक तो ये पेक्टिन की बनी होती है, दूसरा इसके अंदर कैल्शियम एंड मैग्नीशियम के सॉल्ट जो हैं वो उपस्थित होते हैं, कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट उपस्थित होते हैं। ये सेल वॉल ना थोड़ी सी हार्ड होती है, कैसी होती है? थोड़ी सी कड़क कड़क या हार्ड दिखाई देती है। क्यों दिखाई देती है? क्योंकि इसके अंदर ये जो सेकेंडरी वॉल है, इसकी जो दोहरी, ये जो अंदर वाली आंतरिक झिल्ली है, सेकेंडरी वॉल कह लो या आंतरिक झिल्ली कह लो, ठीक है, इसके अंदर आपको लिग्निन की प्रेजेंस दिखाई देगी। मतलब इसके अंदर क्या पाया जाता है? लिग्निन पाया जाता है, सुबेरिन पाया जाता है, कैल्शियम पेक्टेट होता है। इन सारी चीज़ों की उपस्थिति आपको सबसे अंदर वाली झिल्ली के अंदर दिखाई देती है। और ये सेकेंडरी कब बनेगी? देखो मेरे पास ये पहली वाली झिल्ली थी, ठीक है, ये बाहर की तरफ पहली वाली झिल्ली थी। जब बाहर वाली झिल्ली मच्योर हो जाएगी, परिपक्व हो जाएगी, तो अंदर एक और झिल्ली बना करके तैयार कर देती है, जिसको हम सेकेंडरी लेयर या सेकेंडरी झिल्ली यहाँ पर कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं? सेकेंडरी झिल्ली यहाँ पर कह रहे हैं। क्लियर? तो इसीलिए याद रखिएगा कि ये जो सेकेंडरी झिल्ली हम कह रहे हैं ये कब बनेगी? व्हेन प्राइमरी प्राइमरी वाली जब मैच्योर हो जाती है। आप लिख सकते हो it is form when primary wall matures. ठीक है, चलिए हिंदी में लिखेंगे लिग्निन, सुबेरिन और कैल्शियम पेक्टेट, कैल्शियम पेक्टेट उपस्थित है। साथ में प्राथमिक झिल्ली के परिपक्व होने पर बनती है। बोलिए, समझ आ रहा है सबको? हाँ जी, सेकेंडरी वॉल समझ में आई सबको? अब एक नोट डाल के, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट डाल के और लिख लेना, एक नोट करके लिख लेना यहाँ पर। नोट क्या है मैम? नोट कुछ इस प्रकार से है, अगर आपसे पूछा जाए कि आ, सेल वॉल लिग्निन की वजह से, इसको लिखना, cell wall is rigid because of lignin, ये सवाल पूछा गया है, आया हुआ है आपका कि भैया ये जो कठोर होती है ना, ये किस वजह से होती है। कि अगर मैं कह रही हूँ कि मेरे पास मैम यहाँ पर सेल वॉल है, तो ये जो सेल वॉल मेरी कठोरता, इसकी जो प्रॉपर्टी दिखाई दे रही है वो किस वजह से? लिग्निन की वजह से। कोशिका भित्ति, कोशिका भित्ति की कठोरता लिग्निन की वजह से होती है। हाँ भाई, कितने नोट कर रहे हैं साथ साथ में? जितने साथ में अपनी कॉपी कलम किताब पर नोट कर रहे हैं ना, भला हो जाएगा कि मैम अपनी, अगर मैं कॉपी पेन पे प्रॉपरली चीज़ें लिख रहा हूँ तो मेरा माइंड आधी चीज़ें तो वैसे ही स्टोर कर लेता है कि अच्छा अच्छा ये सारी चीज़ें मैंने खुद लिखी थी, वरना तो सब चैट बॉक्स में ही अंगूठे उंगलियों से टाइप करते रह जाते हैं, राइट। तो ये आपकी कोशिका भित्ति जो है वो यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। और ये जितने भी पॉइंट्स हमने यहाँ पर बताए ये सभी आपके क्या रहने वाले हैं भैया, इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इन्हें अच्छे से आप लोगों को याद रखना है कि कौन सी झिल्ली किसकी बनी है और कितनी अलग अलग झिल्लियां हमें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। मैं ये जो लिखा है ये आप नोट कर लेना, इसके अलावा तो डायग्राम मैंने आपको बताया था, और ये वाली जो लाइन थी इसको भी आपने यहाँ पर नोट करनी है कि ये किस किस की अलग अलग बनी हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। जो भी होगा वो मैं आपको नोट यहाँ पर करवा दूंगी।
हाँ बिल्कुल सही। अब आती है मैम, ये तो हमारी बाहरी झिल्ली हो गई, ये तो सेल वॉल हो गई। अब इसके अंदर एक और झिल्ली बैठी है जिसे कहते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। बड़ी इंटरेस्टिंग झिल्ली है। जैसे तुम्हारे घर में गार्ड होते हैं, ठीक है, या कहीं कॉलोनी के बाहर गार्ड देखा होगा कि मैम इस कॉलोनी के अंदर जो भी रहने वाले हैं हम सिर्फ उन्हीं की एंट्री कराएंगे, हम हर किसी की एंट्री नहीं होने देंगे। कुछ प्रोटेक्शन के लिए जो गार्ड बिठाए जाते हैं। ये प्लाज्मा झिल्ली भी ना कुछ ऐसा ही काम करती है। ये प्लाज्मा झिल्ली बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अब इधर आओ ज़रा, ध्यान दो। तुम्हें तो बस एक ही चीज़ नज़र आती है कि मैम कमेंट सेक्शन में हम ना टाइपिंग करते रहें, ये नहीं पता कि टाइपिंग कर कैसे रहे हैं। अच्छा एक चीज़ और देख लेना, ये जो आपकी सेल वॉल है, कोशिका भित्ति है, इसको अगर आप बांट के देखोगे ना, अलग अलग करके लेयर्स को देखोगे तो कुछ ऐसा दिखाई देता है। ये मध्य वाली लेमिला है, ये प्राइमरी, और फिर नीचे की तरफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वो आपकी आ जाती है, ठीक है। नेक्स्ट जब हम बात करते हैं, इधर ध्यान दीजिए, ये है हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। कोशिका भित्ति कहाँ थी? पादप में थी, जंतु जंतुओं को छोड़ के पादप में थी, कवक में थी, शैवाल में थी, जीवाणु में थी। अब यहाँ जब मैं जंतुओं की बात करूंगी, इसके बाहर कोई सेल वॉल नहीं है, कोई कोशिका भित्ति नहीं है। यहाँ डायरेक्टली क्या है, ये बाहर की तरफ जो तुम्हें दिख रही है, ये हमारी प्लाज्मा झिल्ली कही जाती है। ये बड़ी इंटरेस्टिंग है। कैसे है मैम? पहली चीज तो यहाँ से देखो, कुछ भी अगर एक्स्ट्रा आएगा उसको अंदर नहीं आने देगी। ये बहुत चुन चुन के एंट्री करने देती है कि अच्छा तुम हमारे काम के हो, ठीक है, तुम अंदर आ जाओ। तो इसकी जो लेयर है ना झिल्ली की, ये झिल्ली इसी तरीके से काम करती है कि ये पारगम्य होती है, सिलेक्टिवली परमिएबल होती है, सिलेक्टिवली सेमी परमिएबल जिसको हम कहेंगे, हर किसी की एंट्री नहीं होने देती। क्लियर? इसीलिए इसको यहाँ पर पारगम्य झिल्ली कहा जाता है। कैसी? पारगम्य झिल्ली यहाँ पर इसको कहा जाता है। टेंशन मत लो, जितने यहाँ पर ये कमेंट सेक्शन में जो कर रहे हो ना, कुछ नहीं हो सकता बेटा। चलिए, तो अगर मैं इसको यहाँ पर डिटेल में देखूं तो मैम मुझे कैसी दिखाई देगी? कुछ इस प्रकार से हम इसको यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ इस प्रकार से हमें ये दिखाई देती है। मतलब मैम इस प्लाज्मा झिल्ली में दोहरी झिल्ली दिखाई देती है। किसकी? फॉस्फोलिपिड की। सिंगल लेयर थी पहली चीज, इसको जरा यहाँ पर नोट करो। सेकंड डालो कोशिकांग, जिसे हम कह रहे हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। Plasma membrane. अब जंतु कोशिकाओं में तो भैया ये अकेली है, तो मतलब उसका जो स्ट्रक्चर होगा, उसकी जो रूपरेखा होगी यही बना रही होगी, उसकी जो रूपरेखा होगी वो यही बना रही होगी। कौन? प्लाज्मा झिल्ली। आप लिख सकते हो कि मैम यही प्लाज्मा झिल्ली हमारी दोहरी परत की है या दोहरी झिल्ली दिखाई दे रही है, ठीक है। बाई लेयर्ड स्ट्रक्चर हमें ये दिख रहा है। कैसा? By layered. बाई लेयर्ड कैसे है? अगर मैं आपको इस डायग्राम को यहाँ पर दिखाऊं तो आप कहोगे मैम एक लेयर ये ऊपर जा रही है, एक लेयर ये नीचे जा रही है, दो लेयर है। हाँ भाई, दो लेयर दिखाई दे रही है।
ये जो दो लेयर है मैम, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट देखी जाती हैं क्योंकि इस लेयर की ही सबसे ज़्यादा उपस्थिति इस प्लाज्मा झिल्ली के अंदर होती है। ये बनी होती है फॉस्फोलिपिड की, ठीक है। फॉस्फेट वाले जो वसा के अणु होते हैं, फॉस्फोलिपिड जो होते हैं, उनकी यहाँ पर ये बनी हुई दिखाई देती है। साथ साथ में आपसे सवाल आता है सीधे सीधे कि भैया प्लाज्मा झिल्ली में क्या क्या चीज़ें होती हैं। आप इधर ध्यान दो कि मैम ये बीचों बीच में और ये कुछ ऊपर की तरफ मुझे प्रोटीन दिख रहा है, तो प्रोटीन हुआ यहाँ पे। दूसरा यहाँ पर मैम ये जो चेन मुझे निकली हुई दिखाई दे रही है, ये शर्करा की चेन है, कार्बोहाइड्रेट की चेन है। तो क्या क्या चीजें उपस्थित हैं? पहली कि मैम फॉस्फोलिपिड की दोहरी झिल्ली है, दूसरी प्रोटीन भी यहाँ पर मौजूद है, तीसरा कुछ कार्बोहाइड्रेट भी यहाँ पर उपस्थित हैं। तो आप क्या लिखेंगे, आप यहाँ पर क्या लिखेंगे कि ये किस किस से बनी हुई है? फॉस्फोलिपिड, फॉस्फोलिपिड और protein and carbohydrate, and carbohydrate are present. ये सारी चीजें क्या हैं, उपस्थित हैं। जो भी नोट कर रहा है साथ में नोट कर लेगा। क्या है भैया? फॉस्फोलिपिड, प्रोटीन एवं शर्करा उपस्थित देखी जाती है। अब अगर मैं इसी प्रोटीन के ऊपर थोड़ा सा फोकस बनाऊं तो क्या मैम ये प्रोटीन मुझे अकेला दिखाई दे रहा है? इस डायग्राम पे आओ वापस से। ये प्रोटीन जो है क्या मैम मुझे अकेला दिखाई दे रहा है? नहीं भैया, ये नॉर्मल प्रोटीन नहीं है। इसमें कुछ प्रोटीन ऐसे होंगे जो अंदर की तरफ धसे हुए हैं, ये देखो इधर कुछ अंदर की तरफ धसे हुए हैं, कुछ मुझे बाहर की तरफ दिखाई दे रहे हैं, मतलब बाउंड्री पे दिखाई दे रहे हैं। कुछ कैसे हैं जो हमारे अंदर की तरफ धसे हुए हैं, ठीक है। सो इंटीग्रल प्रोटीन्स आंतरिक वाले भी हैं और एक्सट्रिंसिक यानी कि आउटसाइड पेरिफेरी पे, बाउंड्री पे भी दिखाई दे रहे हैं। तो आप कह सकते हो कि अगर मैं इसकी बात कर रही हूँ तो प्रोटीन्स भी हमारे दोनों तरह से दिख सकते हैं, अंदर भी हैं और कुछ बाहर भी हैं। अब बात आई कि मैम ये जो आपने फॉस्फोलिपिड की मुझे चेन दिखाई है, ये देखो ये जो अणु है ना, ये ये वाला जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, ये है एक फॉस्फोलिपिड, ये है एक फॉस्फोलिपिड। मतलब मैम इसके अंदर ऐसा क्या है कि हमने इसको फॉस्फोलिपिड बोला है? आप इसके अंदर इसका एक सर देख सकते हो, इसका एक ये टेल देख सकते हो, मतलब एक सिर है और एक इसकी यहाँ पर पूंछ दिखाई दे रही है। इस स्ट्रक्चर के अंदर खास बात कुछ ये दिखाई देती है कि इसका ये जो सर है, ये पानी से बड़ी मोहब्बत करता है, मतलब वाटर लविंग है, मतलब हाइड्रोफिलिक है, मतलब जहां जहां पानी होगा इसका सर उस तरफ दिखाई देता है। और इसकी जो पूंछ दिख रही है वो हाइड्रोफोबिक है, मतलब भैया वो पानी से क्या करती है, दूर भागती है, हाइड्रोफोबिक है, फोबिया है उसको पानी का। हाइड्रो मतलब पानी, फोबिक मतलब फोबिया। तो क्या कहेंगे, ये पानी से दूर भाग रही है। ये क्या करती है, हाइड्रोफिलिक है। तो मैम यहाँ फोबिया था, यहाँ आपने कैसे कहा कि ये वाटर लविंग है, क्यों कहा आपने? यहाँ लिखा है हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफिलिक वर्ड का मतलब होता है पानी मतलब हाइड्रो, और फिलिक में मतलब एक तरीके से जो अट्रैक्ट करने के लिए हम यूज करें। हमें ना भी याद आए तो हमें पता है स्पेलिंग में एल आ रहा है, एल से लव होता है, और हम याद कर लेंगे कि भैया ये पानी से बड़ा मोहब्बत करती है, वाटर अट्रैक्ट करती है, पानी की तरफ जो है इसका ये सिर जो है वो वहां पर रहता है। तो ये एक फॉस्फोलिपिड का अणु है जिसमें फॉस्फेट का आपको सर दिख रहा है और नीचे की तरफ फैटी अम्ल, वसा अम्ल की पूंछ दिखाई दे रही है। एक वाटर लविंग है, एक वाटर को दूर भगाती है। कुछ इस प्रकार से इसी की बाई लेयर, इसकी ये पूरी दोहरी झिल्ली ऊपर और नीचे की तरफ हमें इस प्लाज्मा झिल्ली में दिखाई देती है। ये प्लाज्मा झिल्ली है, अंदर की तरफ भी देखो पानी होता है, कुछ द्रव्य होता है, और बाहर की तरफ भी होगा, तो बीच में, बीच में इसीलिए टेल ना आपको उल्टी दिखाई दे रही है। बोलो समझ पा रहे हो या नहीं? हाँ, जल स्नेही जल विरागी, जल्दी बताओ एक बार, समझ पा रहे हो या नहीं? जल्दी जल्दी से एक थम्स अप का साइन भेजो कि मैम चीज़ें क्लियर हो रही हैं। जो कमेंट सेक्शन की कमेंट की दुनिया में दूसरी बातें कर रहे हैं उनको छोड़ के ज़रा ये बताओ ये समझ में आया, क्योंकि एग्जामिनर यही पूछेगा भैया। और ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप सभी रेगुलर बेसिस में, आपको फिर से कह दूं, अब कोई कल नेक्स्ट सेशन में आकर के कहेगा मैम हमें ना पुराना वाला जो था वो क्लियर नहीं हो रहा, जब तुम क्लास ही नहीं अटेंड करोगे तो कैसे क्लियर होगा? कनेक्शन बनाएंगे हम हर एक सेशन में, मैट्रिक्स बना के एक बिल्ड करके, तब आपको चीज़ें जो है वो ज़्यादा अच्छे से समझ आ पाएंगी कि आज तुमने पढ़ा है ना कि भाई क्या क्या कोशिका में था, तभी तो आगे पढ़ पाओगे उसके कोशिकांग काम कैसे कर रहे हैं, और सब एक दूसरे से लिंक आपको दिखाई देंगे। चलिए, वरना ये टॉपिक ऐसा है, बेसिक टॉपिक भी है और सबसे ज़्यादा टफ भी लगता है स्टूडेंट्स को। अरे मैम कौन पढ़े इतना बोरिंग टॉपिक है ना, आप तो हमें बस सिंपल पाचन और श्वसन करा दो, कहानी खत्म हो जाए। ऐसा थोड़ी होता है, हर चीज़ पढ़नी है और एक एक चीज़ को इसी सिंप्लीफाइड वे में पढ़ेंगे डायग्राम से। ये जो दिमाग है ना, ये मेमोरी हमारी, जब हम किसी को देख लेते हैं तो ज़्यादा अच्छे से याद रहता है, कुछ पढ़ के इतना याद नहीं रहता। इसीलिए डायग्राम्स तुम्हें हमेशा याद रहते हैं। अच्छा यार देखा था, लिखा हुआ तो मैम कॉपी का तो भूल गए, पिक्चर ज़रूर याद रहेगी। मेमोरीज, विजुअल जो चीज़ें होती है ना, वो मेमोराइज हमारी बहुत अच्छे से होती हैं। बेटा पीडीएफ मिलेगी abhinay maths एप्लीकेशन पे, आपने अगर डाउनलोड नहीं किया है तो आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो, abhinay maths. यहाँ पर आपको जो पीडीएफ है वो पिछली क्लास की भी डलवा दी थी और आपकी इस क्लास की भी पीडीएफ आपको क्लास के बाद मिल जाएगी।
है ना। अब सवाल आ जाएगा कि मैम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कैसे काम कर रही है, तो भाई प्लाज्मा मेम्ब्रेन हमारी, क्योंकि इधर देखो जो हिंदी में देखना चाह रहे हैं, ये आपका ऊपर नीचे फॉस्फोलिपिड की चेन दिख रही है, बीच में कुछ प्रोटीन है, कुछ ऊपर की तरफ परिधीय प्रोटीन दिख रहे हैं और साथ में कुछ अणु आपको कार्बोहाइड्रेट के यहाँ पर दिखाई देंगे। ये जो स्ट्रक्चर दिया था, ये दो वैज्ञानिक थे, दो साइंटिस्ट थे जिनका नाम था सिंगर और निकोलसन। उन दोनों ने यहाँ पर 1972 में दिया था और इस पूरे स्ट्रक्चर को नाम दिया गया फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। क्या नाम दिया गया? कोशिका का कला आ, मतलब सॉरी तरल मोज़ेक प्रतिरूप। क्या नाम दिया गया? तरल मोज़ेक प्रतिरूप। इसको लिख लेंगे हिंदी में, इंग्लिश में, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। उन्होंने कहा कि ये एक तरीके से गार्ड की तरह तो काम कर रही है, लेकिन यही गार्ड कैसा काम कर रहा है? हाँ जी, ये गार्ड हमारा सिलेक्टिवली सेमी परमिएबल है, हर किसी की एंट्री नहीं होने देगा। इसीलिए आपको पहला ही जो डायग्राम दिखाया था, भाई हर कोई सेल इसके अंदर एंटर नहीं कर सकता, हर एक चीज़ नहीं कर सकती, जो अपने काम की है वो करेगी, वरना निकलो भैया तुम्हारा क्या काम है, है ना। हाँ, और ये हमारी, ये देखो, ये देख रहे हो, मतलब तुम हैं विनोद देख रहे हैं आज नहीं देख रहे, ये बताओ आज के सेशन में से कहाँ है? मतलब अभी बताया था कि इस कोशिका के बिल्कुल बाहरी झिल्ली जो है वो हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। कहानी तो यहीं से शुरू हुई थी मैम, और सवाल क्या पूछ रहे हैं कि मैम ये कहाँ पाई जाती है? तुम ऐसे सवाल करोगे तो कैसे काम चलेगा? यही है हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसी की तो बात कर रहे हैं कि मैम आपने पूरी रामायण सुना दी, हमें यही नहीं पता चला राम जी कौन थे। हम्म, तो ये जो है ये फ्लूइड मोज़ेक मॉडल सिंगर और निकोलसन साहब के द्वारा दिया गया था। इसको नोट करेंगे, एस जे सिंगर पूरा नाम है, ठीक है, एंड निकोलसन। 1972 में क्या दिया था? Fluid mosaic model. हिंदी वाले लिखेंगे तरल मोज़ेक प्रतिरूप। किसके द्वारा? सिंगर एवं निकोलसन के द्वारा। क्लियर है? अभी आपका यही A to Z बैच बिल्कुल फाउंडेशन की तरह लेके चलो, एक एक चीज़ आपकी यहीं पे स्टार्ट करी गई है, ठीक है। तो पहले आप इसको पढ़ लो, फिर उसके बाद आपकी जब चीज़ें यहाँ पे भी तुम्हें लगे कि मैडम समझ में नहीं आए, तब मुझे डाउट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में बता देना, ठीक है। होगा नहीं ऐसा कि आपको कुछ भी इसके अंदर क्वेरी रहे या कुछ भी आपके किसी भी एग्जाम में आपको लगे कि मैम ये डेटा हमारा कम पड़ रहा है। क्लियर?
हाँ जी, तो ये किसके द्वारा दिया गया? सिंगर और निकोलसन के द्वारा। कैसा है? फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है। क्या क्या चीजें पाई गई? फॉस्फोलिपिड, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। कई जगह लिख देता है कि आपकी झिल्ली किससे बनी हुई है, तो आप लिख सकते हो फॉस्फोलिपोप्रोटीन, ये भी लिखा हुआ मिल जाता है। तो आपको फॉस्फोलिपोप्रोटीन मिल जाए तो ये मत सोचना मैम ये दुविधा, ये कहाँ से मिसाइल छूट गई। फॉस्फोलिपोप्रोटीन इसी को कह रहे हैं, फॉस्फोलिपिड प्लस प्रोटीन मिला के बोल दिया उसने, फॉस्फोलिपोप्रोटीन से बनी हुई हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। क्लियर हुई बात? किसी को प्लाज्मा झिल्ली के अंदर कोई भी डाउट, कोई परेशानी? हाँ भाई जल्दी जल्दी से एक बार मुझे बताते चलो। सिंपल है, पांच से दस नैनोमीटर की, अगर इससे थिकनेस भी पूछ लेना तो यहाँ पर लिख देना कि भैया पांच से दस नैनोमीटर की मोटाई या थिकनेस जो है वो हमारी इस झिल्ली की दिखाई देती है। थिकनेस जिसे हम कहते हैं मोटाई, वो हमारी दिखाई दे रही है। कुछ इस प्रकार से इसके अलग अलग जो डायग्राम्स हैं वो आप देख सकते हैं। सब में हमें वही ऊपर नीचे की तरफ दो फॉस्फोलिपिड की झिल्लियां दिखाई देंगी और बीच में और ऊपर की तरफ लगा हुआ प्रोटीन दिखाई देता है। अब क्योंकि मैम ये एक झिल्ली है, आउटर लेयर है, तो ऑब्वियस सी बात है कि ये क्या काम कर रही होगी, हमारे सेल को, हमारी कोशिका को क्या कर रही है, यहाँ पर शेप देने का काम कर रही है, आकार देने का काम यहाँ पर कर रही है। तो आप कह सकते हैं कि इसका मेन कार्य, इसका मेन फंक्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? हाँ जी, इसका मेन फंक्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा कि ये मैकेनिकल सपोर्ट जो है वो दे रही है। कहाँ गया? चलो हेडिंग डाल देना इसके अंदर, फंक्शन क्या होगा इसका, ठीक है, फंक्शन या कार्य क्या है, ये एक बाउंड्री बना रही है। पहली चीज तो सेल की एक बाउंड्री तो खींच रही है, क्या बना रही है भैया, बाउंड्री बना रही है। ये सेल के चारों तरफ एक बाउंड्री बनाकर रखी हुई है। दूसरा, उसको आकार दे रही है, उसको शेप दे रही है, शेप या आकार प्रदान कर रही है। और इसके साथ साथ एंट्री और एग्जिट को भी ये कंट्रोल कर रही है। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर कि सेमी परमिएबल है, अर्धपारगम्य झिल्ली दिखाई दे रही है। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पर कि दिस इज सेमी परमिएबल, और इसको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना क्योंकि ये चीज आपसे कई बार पूछी गई है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, अर्धपारगम्य झिल्ली, ठीक है। सिलेक्टिवली सेमी परमिएबल भी इसको यहाँ पर लिख दिया जाता है कि this is your plasma membrane, यही हमारी प्लाज्मा झिल्ली यहाँ पर कही जाती है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन कह लो, सेल मेम्ब्रेन कह लो, ये नाम इसको यहाँ पर दिया जाता है। क्लियर?
हाँ जी, अब कुछ सवालों को यहाँ पर करें, जल्दी बताओ, कुछ सवालों को करें, इतना समझ में आया? ठीक है मैम, एक चीज और यहाँ पर याद रखना, जब भी हम बात करेंगे इस पूरे सेल की, तो सेल के अंदर जो द्रव्य था साइटोप्लाज्म, अगर उस साइटोप्लाज्म के साथ न्यूक्लियस जुड़ जाए तो हम उसे प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। और यही अगर मैं इस न्यूक्लियस, ये आगे अभी हम पढ़ेंगे, इस केंद्रक के अंदर पाए जाने वाले द्रव्य की बात करूं, इसके अंदर भी तो कोई ना कोई द्रव्य होगा, इस केंद्रक के अंदर भी तो द्रव्य पाया जाएगा, इसको नाम देते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म। जैसे सेल का साइटोप्लाज्म, इसी प्रकार से केंद्रक का न्यूक्लियोप्लाज्म। बोलिए समझ आया? न्यूक्लियोप्लाज्म, या आप उसको यहां पर लिख सकते हो केंद्रक का द्रव्य, केंद्रक का द्रव्य। क्लियर? हाँ जी, अब कुछ सवालों को जरा फटाफट से यहाँ पर देखो कि मैम इस प्रकार के अगर हमारे पास सामने सवाल आएंगे तो हम यहाँ पर क्या लगाने वाले हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, which liquid is contained inside the nucleus of a cell? एक सेल के नाभिक के अंदर कौन सा तरल पदार्थ पाया जाता है? नहीं नहीं, देखो नाम कुछ भी भयानक नहीं है, नाम सब सिंपल है। जब भी हम किसी चीज़ को पहली बार पढ़ते हैं ना, तो हमेशा हमें लगता है कि मैम कुछ तो गड़बड़ है, है ना, कि कैसे इसे याद करेंगे। जब तुम पहली बार मैथ्स को भी देखते होंगे तो लगता होगा अरे यार ये कैसे सवाल हल होगा, या तुमने पहली बार इंग्लिश पढ़ी या हिस्ट्री पढ़ी कि कैसे पूरा डेटा याद होगा। पहली बार पढ़ते हैं तो शब्द लगते हैं, आप इसको रिवाइज करेंगे, आप इसको डेली जब बेसिस पे क्लास अटेंड करोगे तो सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। अब देखो जैसे अभी भी आंसर क्या लगा रहे हैं, साइटोप्लाज्म लगा रहे हैं कुछ, है ना, दीवानों वाले आंसर लगाने नहीं छोड़ेंगे मैम हम। वो कह रहा है कि कौन सा न्यूक्लियस के अंदर है, तो न्यूक्लियोप्लाज्म अभी बताया है, चंद मिनट भी नहीं हुए हैं। न्यूक्लियस के अंदर जो द्रव्य है उसे न्यूक्लियोप्लाज्म कहेंगे। सेल में पूछता, अगर वो कहता कि कोशिका का द्रव्य बता दो, तो आप कहते कि भैया साइटोप्लाज्म होगा। अगर वो कहता कि इसमें प्रोटोप्लाज्म क्या है, तो cytoplasm plus your nucleus that is your protoplasm. कैसा है ये? जीवित दिखाई दे रहा है। ये सब हमारी बॉडी के सबसे छोटी इकाई सेल के अंदर उपस्थित होता है, है ना, सबसे छोटी इकाई के अंदर उपस्थित होता है। बताओ अगला सवाल, which of the following cell organelle is present only in the plant cell? कौन सा ऐसा कोशिकांग है जो केवल और केवल पादप कोशिका में पाया जाएगा? और देखिए आप सभी के लिए ज्यादा से ज्यादा मात्रा में आपके लिए बेस्ट टू बेस्ट चीजें हर एक एग्जाम के लिए कराई जा रही हैं। आप लोग अपने हर एक दोस्त भाई बहन सब तक सेशन को ज़रूर शेयर किया करो और सेशन ज़रूर पसंद आए तो जब क्लास ओवर हो, अगर आपको पसंद आ रहा है तो सेशन को लाइक शेयर करना नहीं भूलना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपके पास हर एक क्लास की रोज शाम छः बजे नोटिफिकेशन ज़रूर आ जाए। बिल्कुल सही आंसर आ रहा है कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल। क्या है ये सेल वॉल? केवल और केवल कहाँ पाई जाएगी? प्लांट सेल में, पादप कोशिका में। किसकी बनी है? सेल्यूलोज की यहाँ पर बनी हुई दिखाई दे रही है। यही चीज इसके अलावा कहाँ कहाँ बताई थी? शैवाल में बताई थी, जीवाणु के अंदर बताई थी, आपके कवक के अंदर बताई, ठीक है। इन सभी में क्या होगी, हमारी सेल वॉल कोशिका भित्ति पाई जाती है। बाकी सेल की मेम्ब्रेन हो, वैक्यूल हो, माइटोकॉन्ड्रिया हो, ये तीनों चीजें दोनों के अंदर कॉमन है, दोनों के अंदर कॉमन है। अगला सवाल देखें, अगला सवाल बताइए, jelly like substance which is present inside the cell. अब देख रहे हो सवाल वही होता है, कहना वही चाहता है, बस रिश्ता वही सोच नहीं कर देते हैं, है ना। सिर्फ शब्द में थोड़ा सा फेर बदल किया, मैंने लिक्विड की जगह जेली लाइक पदार्थ लिख दिया और इसी में आधों के आंसर क्या आ गए, मैडम ए से बी हो लिए हम तो, हम जा तो सीधे रहे थे, हम बहक गए, बस नहीं बहकना था यहीं पर। जेली लाइक पदार्थ है कह रहा है तो भी आप क्या कहोगे, साइटोप्लाज्म ही तो है, वो भी तो द्रव्य ही है। आंसर इज साइटोप्लाज्म, इसको आप कोशिका द्रव्य कहते हैं, अभी तो इसकी बात करी थी। और जब हम थ्योरी पढ़ने के बाद सवाल करते हैं तो अलग ही मजा आता है कि मैम अब पूछो आप हमें, हमने तो पढ़ लिया है सारा कुछ। अच्छा, इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे, ब्लू ग्रीन एल्गी जिसे हम नील हरित शैवाल कहते हैं, ये कहाँ पर आते हैं, ये कहाँ पर आते हैं? नील हरित शैवाल इसे कहा जाता है, ठीक है, ये कहाँ आते हैं? प्रोकैरियोट्स में, यूकैरियोट्स में, दोनों में, या इनमें से कोई भी नहीं? नहीं। गुड। अब जो आंसर लगा रहे हैं बी, देखो अगर मैं इसकी जगह पर इसका एक निक नेम लिख दूं कि भैया इसको हम साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं, नील हरित शैवाल को, तो आप फटाफट से कहोगे अच्छा मैम नाम के पीछे बैक्टीरिया आ रहा है।
चलो अभी आवाज आ रही है सबको? हम्म, अभी आवाज आ रही है सबको? तो मैंने कहा कि भैया ये बैक्टीरिया या माइकोप्लाज्मा की जब मैं बात करूंगी, जिसे हम प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म कह रहे थे, सबसे छोटा जीवित कोशिका यहाँ पर कह रहे थे, ये भी किसके अंदर आता है? ये भी हमारा प्रोकैरियोट्स के अंदर ही दिखाई दे रहा है, सबसे छोटा जीवित कोशिका जिसको हमने यहाँ पर नाम दिया था। अरे आ रही है अब आवाज या नहीं? Can you hear me, is it audible? बढ़े आगे। चलो तो यहाँ तक I hope कि सभी को समझ में आया है। कुछ सवाल आ, देखते हैं, जरा रुक जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करें। कोशिकाओं की झिल्ली की प्रकृति क्या है? कोशिकाओं की झिल्ली की प्रकृति क्या है? हम्म, वेरी गुड। परमिएबल है, पारगम्य है, अर्ध पारगम्य है, या नॉन परमिएबल है, या फ्रीली परमिएबल है, हर तरीके से कोई भी आ जा सकता है यहाँ पे। वेरी गुड। अभी बात करिए अर्ध पारगम्य, मतलब हर कोई नहीं आ सकता, थोड़ी बहुत एंट्री जो है वो हमें यहाँ पर दिखाई देती है। सेमी परमिएबल हम इसको यहाँ पर कहते हैं। कई जगह पर सेमी परमिएबल के साथ एक वर्ड और लगा हुआ होता है, सिलेक्टिवली। मतलब क्या है ये? सिलेक्टिवली सेमी परमिएबल है, चुनी हुई चीजें जिसकी जरूरत होगी वही अंदर आएगा, अर्धपारगम्य इसको यहाँ पर इसलिए कहा जाता है। This is selectively semi permeable. अब ये नहीं है कि गार्ड गेट खुला हुआ है, कोई भी एंट्री कर जाए, कोई भी बाहर चला जाए सेल से, नहीं। सिलेक्ट करके मैं चुन चुन के अंदर बुलाऊंगा, वरना बाहर नहीं जाने दूंगा, ठीक है। तो ये हमारी जो प्लाज्मा झिल्ली है उसकी यहाँ पर विशेषता देखी जाती है। अगली बात करेंगे, सेल्यूलोज किस प्रकार का पोषक तत्व है? Cellulose is an example of what? हमने बात करी थी सेल्यूलोज क्या है, जरा बताओ। देखिए सीजीएल सीएचएसएल में बायो के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अगर बात करी जाए तो उसके अंदर आपका सबसे बड़ा टॉपिक आता है यही महाशय सेल, है ना। ये खुद ब खुद में इतने सारे सवाल ले आते हैं। इस बार भी सीजीएल में सवाल पूछा था, सेम सवाल कि प्लांट की कोशिका भित्ति, प्लांट सेल वॉल किसकी बनी है। कहने को मैम बहुत बेसिक है, लेकिन फिर भी आता है, है ना, फिर भी आएगा। इसी प्रकार से आपके रोग बीमारियों से संबंधित बहुत सवाल आते हैं कि टाइफाइड किससे हुआ, हैजा किससे हो गया, मलेरिया किससे हो रहा है। इसके अलावा आपके जंतु जगत, पादप जगत और आपकी ह्यूमन की फिजियोलॉजी, ठीक है, जिसमें हम हार्मोन्स को देखते हैं सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, विटामिन से सवाल सबसे ज़्यादा आता है। तो जो भी अभी रिसेंट में एग्जाम देने जा रहे हैं वो लोग एटलीस्ट इन टॉपिक्स को बहुत अच्छे से अपना कर लें। बाकी आप लोग के कोर्सेज में क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं जो आपकी इंपॉर्टेंट देखी जाएंगी। और ये जो जितने भी यहाँ पे प्रोटीन आंसर लगा रहे हैं, जितने भी यहाँ पर कह रहे हैं ना सी उत्तर होगा प्रोटीन होगा, तुम्हें सेल्यूलोज से कौन सा प्रोटीन मिलता है ये बताओ। कभी आ, सुने हो कि मैम सेल्यूलोज ले रहे हैं प्रोटीन मिल रहा है? सेल्यूलोज कहाँ है? पादप की कोशिका भित्ति में।
आप जब भी बात करेंगे ये एक प्रकार की कार्बोहाइड्रेट है। क्या है? शर्करा है। कार्बोहाइड्रेट में भी आगे हम बात करेंगे, ये पॉलीसेकेराइड है, इसका बहुलक होता है। सबसे छोटी सबसे सिंपल शुगर क्या कही जाएगी? वो होती है हमारी ग्लूकोज, सबसे सरल शर्करा। हम कहते हैं ना हमारी बॉडी में क्या चीज ऐसी है जो सबसे आसानी से या सबसे छोटी फॉर्म में शुगर की दिखाई दे रही है, वो होती है हमारी ग्लूकोज, सबसे सिंपल शुगर या सरल शर्करा। इसी के बहुत सारे अगर मैं मॉलिक्यूल्स जोड़ दूं तो क्या बन जाएगा? सेलुलोज हमें बनता हुआ दिखाई देगा, सेलुलोज बनता हुआ दिखाई देगा। और सेलुलोज और काइटिन जो हमने कोशिका भित्ति में पढ़े, वो दोनों हमारे स्ट्रक्चर बनाने में यानी कि बाहरी संरचना बनाने में मदद कर रहे थे, तो हमने उन्हें स्ट्रक्चरल पॉलीसेकेराइड का नाम दिया था। ये हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, बट अभी के लिए जान लो कि ये क्या है, एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड है जो कि स्ट्रक्चर बनाने में, संरचना करने में मदद कर रहा है। ठीक है, इसके साथ साथ इसके भैया भी आते हैं जिसे हम कहते हैं काइटिन। अच्छा, एक चीज और मैं यहाँ से आपको बताऊंगी, कभी सुने हो कि हमारी बॉडी में सेलुलोज का पाचन हो रहा है, मतलब मानव के शरीर में? कभी सुने हो कि मैम हमने सेलुलोज को पचाया हो या हमारी बॉडी में कोई ऐसा एंजाइम हो जो सेलुलोज पचा रहा हो? नहीं, हमेशा याद रखना इसको हमारी बॉडी में पचाने के लिए कोई एंजाइम है ही नहीं। और एक्चुअली में हम कहते हैं ना, हम क्या घास फूस खा रहे हैं, पेड़ पौधे जो हम पत्तियों की बात करते हैं या ऐसे कुछ खाने की जो ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, एक्चुअली में जब हम पेड़ पौधों की बात करते हैं उनके अंदर होता है सेलुलोज, पादप की कोशिका भित्ति में है। जो जानवर इसको खाते हैं, जो जानवर पेड़ पौधे खाते हैं, हरे पत्ते खाते हैं, उनकी बॉडी में इसको पचाने के लिए एक एंजाइम आता है जिसका नाम दिया जाता है सेल्यूलेज। ठीक है, आप लोगों ने सुना होगा कि चारा खाने वाले र्यूमिनेटिंग एनिमल्स, उनको इंग्लिश में हम लोग कह देते हैं, तो उनकी ना एलिमेंट्री कैनाल जो उनकी आहार नाल होती है उसमें एक हिस्सा होता है अलग से जिसे हम र्यूमिन का नाम पढ़ते हैं, वहां पर आपका ये इकट्ठा होकर रहता है। वो चारा खाने वाले, पचाने वाले अलग जानवर होते हैं। अब तुम ये मत कहो कि मैम इंसानों के अंदर सेलुलोज का पाचन हो सकता है, बिल्कुल नहीं हो सकता। याद रखेंगे इस चीज को, क्या है ये शर्करा दिखाई दे रही है। ठीक है, नहीं एक्चुअल आंसर कार्बोहाइड्रेट है क्योंकि चार ऑप्शंस में आपको पॉलीसैकेराइड नहीं दिया। अगर वो डिटेल में पूछता कि ये क्या है तो आप बता दें कि भैया ये पॉलीसैकेराइड है, मतलब कार्बोहाइड्रेट की भी कैटेगरी, क्योंकि कार्ब्स भी आपके तीन लेयर्स में अलग बटे हुए हैं, एक मोनोसैकेराइड, एक डाइसैकेराइड और एक पॉलीसैकेराइड। ये सब डिटेल में आगे अपन पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं। अगला सवाल बताइए, एक विशिष्ट कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह का नाम क्या है? एक विशिष्ट कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह का नाम क्या होता है? जल्दी जल्दी से, जितनी टाइपिंग तुम आंसर्स करने में, वो चैटिंग करने में लगाते हो ना स्पीड, उतनी ही स्पीड से।
हाँ, काइटिन कवक की कोशिका भित्ति में भी होता है और काइटिन और सेल्यूलोज मिलकर के पॉलीसैकेराइड कहे जाते हैं। यहाँ आपसे कह रहा है कि name of similar cells, group of similar cell. तो मैम बेसिक से हमने एक बात हमेशा यही सीखी है, एक कोशिका है तो वो तो सेल कही जाएगी। इस कोशिका का समूह अगर मैं मिला दूं, बहुत सारी कोशिकाएं अगर मैं जोड़ दूं, तो वो क्या कहे जाते हैं? ऊतक कहे जाते हैं, टिश्यू यहाँ पर कहे जाते हैं। और इसी टिश्यू का अध्ययन क्या कहते हैं, जरा इसका भी नाम बता दो यहाँ पे। टिश्यू का अध्ययन यानी कि स्टडी ऑफ टिश्यूज किसको कहा जाता है? करिए जनाब जल्दी जल्दी से आंसर। वेरी गुड, हाँ जी। देखो सीजीएल के अंदर ना कम से कम तुम्हें दिखाई देते हैं कि भैया सात से आठ सवाल साइंस के देखने को मिल जाते हैं ऑन एन एवरेज, और उसमें तीन से चार तो तुम्हें बायोलॉजी के दिख जाते हैं, है ना। तो हल्के में नहीं लेना है हमें। ऊतक के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहेंगे, हिस्टोलॉजी हम कहते हैं, ऊतक विज्ञान जिसको हम यहाँ पर कहते हैं हिस्टोलॉजी। बोलो भाई बात समझ में आ रही है? ये जो ग्रुप ऑफ सेल्स है इसी को हम टिश्यू का नाम देंगे, करेक्ट? हाँ जी। पीडीएफ यार क्लास नहीं होने दोगे मतलब तुम लोग, है ना, क्लास नहीं होने देंगे मैम हम। पौधों की कोशिका भित्ति किससे मिलकर के बनी है? यही सवाल सेम सीजीएल 2022 में अभी नवंबर दिसंबर में आपका पूछा गया था। पहली ही जो शिफ्ट थी उसके अंदर आपका ये सेम क्वेश्चन पूछा गया था कि भैया किससे मिलकर के बनी हुई है, है ना, किससे मिलकर के बनी हुई है। तो अगेन सेम चीज कि मैम किसी और की नहीं है, वो सेल्यूलोज की बनी हुई है, प्लांट की सेल वॉल। अब जब एक में प्लांट की पूछी है तो भैया हो सकता है अगली बारी तुमसे बैक्टीरिया पूछ ले। तो बैक्टीरिया की हमेशा स्टूडेंट्स जो हैं वो कंफ्यूज होते हैं कि पेप्टाइडोग्लाइकन और म्यूरिन की बनी है। अदरवाइज फंगस की काइटिन याद रहती है, एल्गी शैवाल की सेलुलोज याद रहती है, लेकिन बैक्टीरिया की भूल जाते हैं। तो बैक्टीरिया जीवाणु की भी हमें यहाँ पर याद रखनी है। कोई गलती से भी ये ना कहे कि मैडम कोशिका भित्ति में हमारा प्रोटीन दिख रहा है, कोशिका भित्ति में प्रोटीन नहीं दिख रहा था। जब बात प्लाज्मा मेम्ब्रेन की करेंगे तो लेके आना कि हाँ हाँ प्रोटीन था वहां पे, है ना, वहां पे प्रोटीन था, उसको लेकर के आना। चलो अगला सवाल देखो। हाँ जी, कौन सा जीव कोशिका सिद्धांत में फिट नहीं होता? चलो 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 शर्मा जी सवाल का उत्तर, कौन सा ऐसा है जो कि कोशिका सिद्धांत में फिट नहीं होता है?
मैम देखो हमने कोशिका सिद्धांत पढ़ा, आपने कहा श्लीडेन और श्वान दो अलग अलग थे। उन्होंने एक ने बोला जंतु कोशिकाएं कोशिका से बनी है, एक ने बोला था पादप कोशिकाएं कोशिका की बनी हुई हैं। मगर अगर मैं जंतु और पादप कोशिका की बात कर रही हूँ वो जीवित हैं, ठीक है, वो क्या है, जीवित हैं। उन्होंने कहा था सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स किससे मिलकर के बने हुए हैं, सेल से, कोशिका से मिलकर के बने हुए हैं। लेकिन मैम एक वफादार नहीं है यहाँ पे, वो कौन है, वो है वायरस। ये जो वायरस है ये ना तो लिविंग है ना ये नॉन लिविंग है, ना तो ये जीवित है, ठीक है, ना तो ये जीवित दिख रहा, लिविंग दिख रहा, ना ही ये नॉन लिविंग दिख रहा। तो भैया ये कैसे फिट हो सकता है? यही है हमारा अपवाद जो इस कोशिका सिद्धांत फिट नहीं बैठता। ये कोविड जैसे हमने देखा कि जब तक किसी की बॉडी में नहीं आता, कोरोना वायरस है, वायरस जब तक किसी की बॉडी में नहीं आता तब तक नॉन लिविंग है। जैसे ही उसको होस्ट सेल मिल गया, एक प्रॉपर बॉडी मिल गई, वहां पे जाएगा, तुरंत अपनी संख्या को बढ़ाएगा और जीवित की तरह कार्य करने लग जाएगा। तो ये जब भी किसी होस्ट के संपर्क में आता है तो लिविंग हो जाता है, वरना ये नॉन लिविंग है। इसीलिए इसको ना तो जीवित में रखा गया ना नॉन लिविंग के अंदर रखा गया है। ये क्या है, सेल थ्योरी का एक्सेप्शन यहाँ पर कहा जाएगा। इंग्लिश में टर्मिनोलॉजी यूज करें फॉर श्योर। देखो हिंदी इंग्लिश दोनों में ही, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही जो है वो आपका सही है। वायरस है ना, ठीक तो है, विषाणु, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही मैं ट्राई कर रही हूँ, है ना। चलो अगला सवाल देखो एक बार, जस्ट अ सेकेंड, बताइए भाई। Plasma membrane in eukaryotic cells is made up of. Plasma membrane जो होती है, जो प्लाज्मा झिल्ली है यूकैरियोटिक कोशिकाओं में, वो किसकी बनी हुई है? वो किसकी बनी हुई है? वो किसकी बनी हुई है? फॉस्फोलिपिड, लिपोप्रोटीन, फॉस्फोलिपो, फॉस्फोलिपोप्रोटीन या फिर फॉस्फोप्रोटीन। अब देखो जैसा कि हमने बात करी थी ना कि मैम किसकी बनी होगी, हमने दोनों ही चीजें पढ़ी हैं, हमने फॉस्फोलिपिड भी पढ़ा है, हमने प्रोटीन भी पढ़ा है, तो दोनों की मिलकर के बनी हुई है या नहीं है? दोनों की है। आधे कंफ्यूज हुए कि मैम ए होगा या सी होगा, मैंने आपको तब भी बताया था बेटा फॉस्फोलिपिड की मेजोरिटी में बनी हुई है, आप आंसर लिखोगे, बट प्रोटीन भी तो है वहां पे, तो फॉस्फोलिपोप्रोटीन यहाँ पर आपका आंसर सही हो जाएगा। क्लियर है? हाँ जी, दोनों ही उत्तर हमारे यहाँ पर कहने को तो मैम देखो दोनों है, ये भी है और अंदर प्रोटीन भी है, तो हम कह सकते हैं कि भैया दोनों के अलावा सिर्फ सिर्फ ये झिल्ली थोड़ी है, ये भी तो अंदर उपस्थित है ना, प्रोटीन भी तो अंदर उपस्थित है, इसीलिए फॉस्फोलिपोप्रोटीन। अगली बार से ऐसा सवाल आए तो जरूर इसको यहाँ पर याद रखेंगे कि भैया वो पूछ क्या रहा है।
And again the basic question कि the branch of bio biology which is dealing with the study of cells, आपके कोशिकाओं के अध्ययन से जो डील करती है वो विज्ञान की शाखा कौन सी है? वो विज्ञान की शाखा कौन सी है? साइटोलॉजी, हिस्टोलॉजी, साइकोलॉजी या फिजियोलॉजी? या फिजियोलॉजी। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। साइटोलॉजी मतलब कोशिका जीव विज्ञान, हिस्टोलॉजी मतलब ऊतक के बारे में बात करी है, साइकोलॉजी, साइकोलॉजी जो होती है वो हम मस्तिष्क के बारे में, जब किसी भी मेंटल डिसऑर्डर या मानसिक विकार की बात करते हैं तो वो साइकोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं कि आपका नॉर्मल एटीट्यूड कैसा है, आपका ब्रेन किस तरीके से कार्य कर रहा है। फिर फिजियोलॉजी होता है क्रिया विज्ञान, फिजियोलॉजी होता है क्रिया विज्ञान। क्रिया विज्ञान का मतलब कि मैम हमने पढ़ा मेरे पास अमाशय है, ये तो मैंने देखा कि भाई अमाशय है तो ये मैंने उसको देख लिया, लेकिन जब मैं बात करूंगी उसमें किस प्रकार से खाना पच रहा है वो उस अमाशय की फिजियोलॉजी हो जाएगी। उसको सिर्फ आंतरिक तौर पे देखना एनाटॉमी कहलाती है, बाहर से देखना कि मैं तुम्हें देख के बताऊं तुम्हारे दो हाथ हैं, दो पैर हैं, एक आपकी नाक है, दो आंख हैं, तो मैंने कहा मैं उसकी मॉर्फोलॉजी बता रही हूँ, मॉर्फोलॉजी बता रही हूँ, ठीक है, उसका बाहरी देख करके आउटर स्ट्रक्चर बताया है। मैंने उसको आंतरिक तौर पे बताया कि भाई इसकी बॉडी के अंदर एक पेट है, दो यहाँ पर इसके गुर्दे हैं, तो हमने कहा एनाटॉमी है। और जब उसकी क्रियाओं की बात करेंगे तो वो हमारी फिजियोलॉजी यहाँ पर हो जाएगी। अगला सवाल देखते हैं, आपसे पूछ रहा है the basic structural and functional unit of living organism, basic इकाई कौन सी कही जाएगी? बेसिक इकाई कौन सी कही जाएगी? जितना पढ़ा उससे कहीं कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई परेशानी आई, ये बताओ जल्दी से। आंसर क्या हो जाएगा? कोशिका हो जाएगी। बेसिक जो है हमारी कोशिका कही जाती है। क्लियर है? अब मुझे एक बार फटाफट से बताओ, जितनी पोर्शन हमने कवर किया, क्या किसी को कोई समस्या, कोई परेशानी? और इसी प्रकार से अब आपके जो बचे हुए अंदर के कोशिकांग हैं, आज हमने बाहर की झिल्ली के बारे में पढ़ा, अब अंदर के सूत्रकणिका कैसी है, केंद्रक कैसा है, अंतः प्रद्विजालिका, ये हम करेंगे कल वाले सेशन में। तो आप सभी के जो सेल ऑर्गेनेल्स हैं उन कोशिकांगों को हम कल यहाँ पर कवर करेंगे, तो तैयार रहना, इसकी पीडीएफ रिवाइज कर लेना जो आपको मिल जाएगी, जिसको भी रिवीजन करना हो, और साथ साथ में कल बाकी के चैप्टर को करके आपका ये चैप्टर जो है वो यहाँ पर हो जाएगा cover. Is that clear? No problem. अब आपका एक काम है कि ये दिल की समस्या थम जाओ, हमेशा दिल की समस्या लेके बैठे रहा करो। पेपर में दिमाग काम आना है, दिल काम नहीं आना। मैं फिर से बता रही हूँ, हमेशा दिल की समस्या है मैडम।
तो अब आपने एक काम करना है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक अपने सेशन को पहुंचाना है। क्लास कैसी लगी है ऑफलाइन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा एंड मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। बाकी एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप लोगों ने यहाँ पर देखनी है कि अगर आप में से कोई भी तैयारी कर रहा है तो भैया आपका ये बैच स्टार्ट होने वाला है पाँच जनवरी से। सभी अपने इस प्रैक्टिस बैच में जो आपके cgl mains और सीपीओ tier 2 के लिए अब बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आपकी लाइव क्लासेस रहेंगी इस बैच में। आप सभी जो भी चाहते हैं अंकुश सर के साथ पढ़ना, आप सब यहाँ पर एनरोल कर सकते हैं। बाकी आपका A to Z बैच तो है ही है रोज़ शाम छः से आठ बजे तक। बाकी मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए have a very good day, take care guys, bye bye, thank you.